हेलो एवरीवन, इस क्लास में हम आज Social institutions की बात करेंगे, यानी कि समाज की जो संस्थाएँ हैं उनके बारे में बात करेंगे। और जो बीए के बच्चे हैं सोशल एंड Political philosophy के, उनको बेसिकली तीन मेजर Social institutions के बारे में पढ़ना है और वो हैं family, marriage and religion. So one by one हम इन तीन Social institutions की बात करेंगे, लेकिन उसके पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर Social institutions होते क्या हैं। सामाजिक संस्थाएँ इनको हिंदी में कहते हैं। तो सामाजिक संस्थाओं से हमारा क्या लेना देना है ये समझते हैं, और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि विवाह क्या है और Pariwar क्या है, धर्म क्या है और सामाजिक संस्था के रूप में इनका क्या महत्व है, इन सब पर बात की जाएगी। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं what is social institution, meaning क्या है Social institution का। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि समाज जो है वो अनेक सामाजिक संस्थाओं के द्वारा ही सस्टेन करता है। तो society में Social institutions होते हैं, लेकिन ये Social institutions दो तरीके से प्रयोग होते हैं, इनका दो तरीके से अर्थ लगाया जा सकता है। पहला जिसे हम व्यापक अर्थ कह सकते हैं, यानी वाइडर मीनिंग में सोशल, Social institution क्या है और नैरो मीनिंग उसका क्या है। तो पहले को हम वाइडर अर्थ में समझेंगे, दूसरे को नैरो अर्थ में समझेंगे, ठीक है। तो व्यापक अर्थ में या वाइडर सेंस में देखा जाए तो संगठन का कोई भी प्रकार या संगठन का प्रत्येक प्रकार एक सामाजिक संस्था होती है, यानी any kind of organisation is social institution. For example आप देख सकते हैं Family, लैंग्वेज, स्टेट, एजुकेशन, ठीक है, ये सारी चीज़ें वाइडर सेंस में क्या है, सामाजिक संस्थाएं हैं, क्योंकि इन्हीं के द्वारा बहुत सारे लोगों का एक ऑर्गेनाइजेशन बनता है, एक संगठन बनता है। लेकिन ये सब जो है वो स्वाभाविक रूप से विकसित होते हैं, इन्हें मनुष्य जो है आर्टिफिशियल तरीके से डेवलप नहीं करता है, ये सहज रूप से, स्वाभाविक रूप से, नेचुरली ये क्या होते हैं, इवॉल्व होते हैं, डेवलप होते हैं। और इसीलिए एक अर्थ में हम इन्हें सामाजिक संस्था नहीं भी कह सकते हैं, बल्कि इन्हें हम Natural institutions कह सकते हैं, प्राकृतिक संस्थाएं भी कह सकते हैं। तो ये तो था पहला अर्थ, जिस एक अर्थ में ये है तो Social institution, लेकिन इसे यदि आप चाहें तो चूंकि ये स्वाभाविक रूप से विकसित होते हैं, इन्हें सामाजिक संस्था नहीं भी कह सकते हैं और प्राकृतिक संस्थाएं कह सकते हैं, Natural institution कह सकते हैं। अब दूसरा जो अर्थ है संकुचित अर्थ या नैरो मीनिंग, उसमें that organisation which is created by the human desires is social institution. इस अर्थ में सामाजिक संस्था संगठन का वह प्रकार होती है जो मनुष्यों की या मानवों की इच्छा से, उनकी डिजायर से, उनके चॉइस से गठित की जाती है। और वो चाहते हैं इसको बनाना इसलिए बनाते हैं, वो चाहते हैं इसको कायम रखना इसलिए कायम रखते हैं, और इन सभी संस्थाओं के, इस तरीके के Social institutions के कुछ निश्चित कर्तव्य होते हैं, कुछ सर्टेन गोल्स होते हैं। तो इस अर्थ में हम Social institutions की बात करते हैं। ये narrow meaning of the social institution है। और इसी अर्थ में जो विवाह है, मैरिज, वो एक संस्था है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो विवाह है वो मनुष्य बनाता है। विवाह की प्रथा का जो प्रारंभ है वो मनुष्यों ने ही किया था। और इन दोनों अर्थों को यदि हम वन और टू नंबरिंग से दिखाएं तो अब हम देखना चाहते हैं कि किसको हम कह सकते हैं वाइडर सेंस में इंस्टीट्यूशन और किसको हम कह सकते हैं नैरो सेंस में इंस्टीट्यूशन। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि विवाह, विवाह एक संस्था है, लेकिन इस रूप में Family एक संस्था नहीं है। लोकसभा एक संस्था है, लेकिन स्टेट जो है, राज्य जो है, वो एक संस्था नहीं है। जो प्रिंटिंग प्रेस होते हैं, मुद्रणालय होते हैं, जहाँ पे किताबें छपती हैं या जहाँ से अखबार निकलते हैं, वो एक संस्था है, लेकिन भाषा, लैंग्वेज एज सच एक संस्था नहीं है। स्कूल्स एक institutions हैं, लेकिन एजुकेशन एक इंस्टीट्यूशन नहीं है। इसी तरीके से हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई इत्यादि जो धर्म है वो संस्था है, लेकिन जो धर्म एज सच है वो कोई संस्था नहीं है। तो इन दोनों अर्थों में आपको इनको समझ के चलना है कि किस सेंस में हम किसे संस्था या इंस्टीट्यूशन कह सकते हैं और किस सेंस में नहीं कह सकते हैं। तो वाइडर सेंस में लेके चलेंगे तो ये जितने भी ये ग्रुप बने हुए हैं वाइडर सेंस में, तो ये सभी के सभी आ जाएंगे Social institutions के अंतर्गत। लेकिन अगर specific meaning of social institutions लें तो ये सब इंस्टीट्यूशन कहलाएंगे। और ये सब कुछ ऐसे संस्थाएं हैं जो सोशल संस्थाएं तो नहीं हैं, सामाजिक संस्थाएं तो नहीं हैं, बल्कि प्राकृतिक रूप से डेवलप हो जाती हैं और एक संस्था का रूप ले लेती हैं। तो ये भेद हमें समझते हुए चलना है। और अ, केवल ये जो अंतर है उससे ये प्रतीत होता है कि जो संकीर्ण अर्थ है, जो नैरो मीनिंग है, उसमें सामाजिक संस्थाओं का अर्थ है वो किसी अ, किसी विशेष संगठन से लिया जाता है, जबकि व्यापक अर्थ में हम उनका अर्थ कुछ अ, जो सामान्य पद्धतियाँ होती हैं उनसे लेते हैं, जो कि लोगों को एक सूत्र में बांधते हैं। तो वैसे तो रियलिटी में देखा जाए तो जो Social institutions होते हैं उनका जो वाइडर मीनिंग है वही उसका सच्चा अर्थ है, और जो दूसरा अर्थ है यानी नैरो अर्थ, वो पहले प्रकार की जो संस्थाएं हैं यानी ये इन्हीं का एक विशेष या स्पेसिफिक टाइप है, आप कह सकते हैं इस तरीके से। तो Social philosophy में जो स्पेसिफिक इम्पोर्टेंस है, जो मुख्य महत्व है, जो प्राइम इम्पोर्टेंस है, वो बेसिकली इन्हीं की है, वाइडर सेंस में जो संस्थाएं हैं उन्हीं की है। और जो बाकी संस्थाएं हैं जैसे marriage, Lok Sabha, printing press, school और ये सारी चीज़ें, इनका जो इम्पोर्टेंस है वो वैसे तो सोशल Political philosophy में ना हो करके अन्य जो डिसिप्लिन्स हैं जो Social philosophy के अंतर्गत नहीं आकर के सोशल साइंस के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि आप क्या कह सकते हैं, सिविक्स हो गया आपका, पॉलिटिक्स हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, या सोशल साइंस, एजुकेशन, ये सारे जो डिसिप्लिन्स हैं जो कि बेसिकली सोशल सोशल साइंस के विषय हैं, इनके अंतर्गत इनका अलग-अलग से स्टडी किया जाता है। तो इतनी बातें बहुत ज़रूरी हैं सबसे पहले हमें समझने के लिए कि Social institution है क्या, और अल्टीमेटली हम इनको समराइज़ कर सकते हैं वाइडर सेंस ऑफ जो institutions हैं वही ट्रू मीनिंग है, जैसा कि हमने देखा, और नैरो सेंस ऑफ जो इंस्टीट्यूशन है वो हमें स्पेसिफिक काइंड ऑफ institutions के बारे में बताता है जो कि एक आ, समाज में रहने के लिए, एक बेहतर जीवन जीने के लिए हमारी मदद करता है। तो इस तरीके से हम इनको समझते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि Social institution का डेफिनेशन यदि आप करना चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं कि a social institution is a system or structure within society that fulfils certain essential functions and maintains stability and order. तो समाज को चलाने के लिए समाज में बहुत सारे कार्य होते हैं, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, उनको ठीक से चलाने के लिए हमें institutions की ज़रूरत पड़ती है। और these institutions include family, education, religion, government, economy, health care and many others. And they serve as the frameworks through which individuals interact, fulfill their roles, and meet their needs within society. So, social institutions provide guidelines, norms, expectations for behavior, as well as mechanisms for socialization and the regulations of social life. इनको आप society में Social institution को समझने के लिए देख सकते हैं, इस, इस रूप में आप इनको एक्सप्लेन कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं। और ज़्यादा तो इनकी बात नहीं करेंगे, लेकिन हम अगर थोड़ा Indian philosophical point of view से बात करें तो हम कह सकते हैं कि जो Social institutions हैं वो वैसे ही होते हैं जैसे कि आत्मा के अलग-अलग कोश हैं। आपने देखा होगा कि अन्नमय कोश है, फिर प्राणमय कोश है, फिर मनोमय कोश है, फिर विज्ञानमय कोश है और अंततः आनंदमय कोश है। ये जिस तरीके से वेदांत में कोशों की अवधारणा हुई है, उसी तरीके से कुछ लोगों का कहना है कि जो सामाजिक संस्थाएँ हैं वो कुछ-कुछ ऐसी ही हैं, यानी कि मनुष्य को इन्हीं कोशों में रहना है, इन्हीं संस्थाओं में रहना है, लेकिन इन संस्थाओं से परे भी जाना होता है। तो मनुष्य का जो स्वभाव है वो इंस्टीट्यूशनलाइज्ड भी है, यानी संस्थागत भी है और पर्सनल भी है। तो मनुष्य में ये दोनों ही चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी कि हमारे स्वभाव में एक तो हमारा व्यक्तिगत स्वभाव होता है जो कि हमारे साथ रहता ही है, प्लस हम किस तरह की संस्था से होकर के गुजरते हैं उनसे भी हमारा स्वभाव बनता है, तो संस्थागत भी होता है।
अब मनुष्य जो है वो अपने व्यक्तित्व का लाभ यानी अपनी पर्सनालिटी का जो परफेक्शन है या अपनी पर्सनालिटी को जो ग्रूम करता है, ग्रो करता है, वो सब इन्हीं Institutions के द्वारा करता है। लेकिन फिर भी कोई इंस्टीट्यूशन उसके लिए कम्प्लीटली एनफ नहीं होती है, या आप ये नहीं कह सकते कि ये सफिशिएंट है, क्योंकि जितने भी ये Institutions होते हैं वो मनुष्य के व्यक्तित्व के लिए साधन का काम करते हैं, यानी ये Institutions जो होते हैं वो मीन्स की तरह से काम करते हैं मनुष्य के लिए। और जो मनुष्य का ये व्यक्तित्व होता है, जिसको आप पर्सनालिटी कहते हैं, वो साध्य होता है। तो मनुष्य की जो पर्सनालिटी है, मनुष्य का जो व्यक्तित्व है वो साध्य है और इंस्टीट्यूशन उनमें साधन का काम करते हैं, मीन्स का काम करते हैं। बेसिकली इस तरीके की बात आपको वेस्ट में भी देखने को मिल जाएगी। और वेस्टर्न फिलॉसफी में ब्रैडले एक फिलोसोफर हुए हैं, नाम आपने सुना होगा। तो ब्रैडले कुछ इस तरह की बात करते हैं और चाणक्य ने भी इस पर काफ़ी बातें की हैं और लगभग इसी तरीके का पॉइंट ऑफ व्यू दिया है। और ऐसा कहा जाता है कि मनुष्य जो है वो तब तक सोशल नहीं हो सकता जब तक कि वह पशु की तरह जी रहा हो या समाज से ऊपर नहीं उठता। तो ज़रूरी है कि मनुष्य अपने पर्सनालिटी को कम्प्लीटली परफेक्शन में लेके जाए या उतना विकास करे जितना ज़रूरी है, और इसके लिए उसे मदद कौन करता है? Institutions. किस तरीके के institutions? Both natural and social. तो Social institutions का इसीलिए बहुत महत्व है और इस क्लास में, सोशल Political philosophy की क्लास में हम लोग अलग-अलग टाइप के Social institutions की बात करेंगे, उनके इंपॉर्टेंस की बात करेंगे, जिसमें कि सबसे पहला जो Social institution है वो है Family. Family यानी कि परिवार, और परिवार को एक Social institutions के रूप में देखेंगे हम। तो सबसे पहले आइए हम लोग बात करते हैं कि Family का नेचर क्या है, परिवार का स्वरूप क्या है। तो परिवार के स्वरूप को हम कुछ इन पॉइंट्स में देख सकते हैं, जैसे कि कहा जा सकता है कि family is a primary unit of society. परिवार समाज की जो प्राथमिक इकाई है उस रूप में जानी जाती है, यानी ये यूनिट है society की। So the primary unit of society is family. फिर हम कह सकते हैं कि ये फाउंडेशन है सभी Social institution का। So family is a foundation of all social institution. समाज में जितनी संस्थाएँ हैं उन सभी के मूल में क्या है? उन सभी के मूल में परिवार है, Family है। फिर आप कह सकते हैं कि family is a reflection of all other social institutions. परिवार में कुछ और बहुत सारे गुण होते हैं जो समाज में और बाकी के जो Social institutions हैं उनमें नहीं होते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं कि परिवार एक प्राकृतिक संस्था है।
Natural institutions के रूप में Family को ले सकते हैं। लेकिन बाकी की जो सो, Social institutions हैं वो सभी प्राकृतिक नहीं हैं, कुछ मैन मेड भी हैं, जैसा कि हमने पहले ही बात किया वाइडर सेंस और नैरो सेंस में बात करते हुए। तो परिवार जो है वो एक नेचुरल और सोशल दोनों टाइप का इंस्टीट्यूशन है। ये एक प्राकृतिक संस्था भी है और एक सामाजिक संस्था भी है। इस, इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आप Family के स्वरूप को या उसके नेचर को समझ सकते हैं। अब डेफिनेशंस की अगर बात की जाए तो बहुत सारे लोगों ने सोशल Political philosophy में Family को डिफ़ाइन करने की कोशिश की है। ऑल्दो ये बहुत ही कठिन काम है कि आप Family को डिफ़ाइन करें, क्योंकि ये एक बहुत ही बुनियादी संस्थान होती है, एक यूनिट है, बहुत ही प्राइमरी institutions है और जितनी भी प्राइमरी चीज़ें होती हैं, बहुत यूनिट होती हैं, बहुत यूनिक होती हैं, उनको कई बार डिफ़ाइन करना बहुत कठिन हो जाता है क्योंकि वो सबसे छोटी इकाई होती हैं। तो ये बहुत ही छोटी इकाई है, इसको डिफ़ाइन करना वैसे तो बहुत टफ है, लेकिन आइए देखते हैं कि कुछ लोगों ने जो प्रयास किया है वो किस तरीके से किया। एक फिलोसोफर, एक थिंकर हुए हैं प्रोफेसर कॉलिंगवुड। कॉलिंगवुड ने Family को एक मिक्स्ड कम्युनिटी कहा। उन्होंने कहा कि Family एक मिक्स्ड कम्युनिटी है, मिश्रित जन समुदाय आप कह सकते हैं परिवार को। और ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये कहते हैं कि इसमें दो तरीके के तत्व पाए जाते हैं। Two kinds of entities are there in a family. एक को कहते हैं सोशल और एक को कहते हैं वो नॉन सोशल। कुछ लोग इसे एंटी सोशल भी कहते हैं, लेकिन नॉन सोशल कहना ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। तो परिवार में दो तत्व होते हैं, एक तो सामाजिक या सोशल तत्व और दूसरा असामाजिक या नॉन सोशल तत्व। अब ये कह रहे हैं कि सोशल में क्या है, जैसे कि मैन और विमेन, ये दोनों एक साथ आते हैं, एक साथ जुड़ते हैं, एक साथ रहना शुरू करते हैं और परिवार बनाते हैं। तो ये इनकी डिज़ायर है, इनकी चॉइस है, इसलिए ये जो हिस्सा है वो सोशल है, क्योंकि ये ह्यूमन बींग्स के अपने डिज़ायर से बना हुआ है। याद करिए आप narrow sense of social institution, इसलिए ये इंस्टीट्यूशनलाइज्ड वर्जन है। फिर ये कहते हैं कि ये मैन वीमेन जब साथ आते हैं तो चिल्ड्रन पैदा होते हैं, यानी बच्चे पैदा होते हैं। बच्चे तो अपनी इच्छा के बिना आए हैं, यानी बिना अपनी डिज़ायर के बच्चे किसी परिवार का सदस्य बनते हैं। इसलिए ये कह रहे हैं कि ये बाई कोइंसिडेंस है, यहाँ पर डिज़ायर नहीं है बच्चे की। तो इसलिए इन्होंने कहा कि दो तरीके के तत्व देखने को मिल रहे हैं, एक तो स्त्री पुरुष का साथ रहना अपनी स्वेच्छा से, अपनी इच्छा से, अपनी डिज़ायर से, ये उसका सोशल एलिमेंट है, और बच्चों का उस परिवार में पैदा होना और coincidentally member of that family बन जाना, ये नॉन सोशल एलिमेंट है। तो इन दोनों बातों को करने पर अगर हम थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश करें और देखने की कोशिश करें तो एक क्रिटिसिज्म यहाँ पर मिलता है। वो क्रिटिसिज्म कैसा है?
जैसे कि प्राचीन जो भाग्यवाद है, जो डिटर्मिनिस्टिक थियरी है, या जो मानव कर्म का जो सिद्धांत है, law of karma, theory of karma, ये सब क्या करते हैं, इस तरीके की बातों में विश्वास नहीं करते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म यह मानता है कि प्रत्येक व्यक्ति अपने पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार ही किसी Family में पैदा होता है। तो अगर किसी बच्चे का किसी Family में जन्म हुआ है तो वो संयोगवश नहीं है, वो मेयरली कोइंसिडेंस नहीं है, बल्कि उस बच्चे ने पूर्व जन्म में कुछ ऐसा कर्म किया है जिसकी वजह से उसे ये Family मिली है। इस तरीके के विचार आपको प्राचीन भाग्यवाद और आ, आप लिख भी सकते हैं, इसका नाम याद भी कर सकते हैं, भाग्यवाद और कर्मवाद, इन दोनों के ही हिसाब से सटीक नहीं बैठती है, ये क्रिटिसिज्म किया जा सकता है। फिर दूसरी बात है कि जिनका जो सोशल इन्होंने जो टर्म लिया है कि ये बाय डिज़ायर्स आते हैं, वो भी ठीक नहीं बैठता है। क्रिटिसिज्म में ये भी कहा जा सकता है कि कॉलिंगवुड का जो ये आ, कहना है कि स्त्री पुरुष एक साथ आते हैं और परिवार बनाते हैं, इसलिए उनकी डिज़ायर इन्वॉल्व है, इसलिए यहाँ पे सोशल एलिमेंट्स देखने को मिलता है, ये भी ठीक नहीं लगता। क्यों? क्योंकि इस तरीके की बातें केवल जो हैं, जो मॉडर्न फैमिलीज़ हैं उन्हीं में केवल देखने को मिलता है, क्योंकि परिवार तो एक बहुत ही एंशियंट ह्यूमन इंस्टीट्यूशन है और वहाँ पर ज़रूरी नहीं था कि हमेशा से स्त्री पुरुष जो है अपनी इच्छा से, स्वेच्छा से ही परिवार बनाते थे। कई बार हो, क्या होता था कि परिवार स्त्री पुरुष अपनी मर्ज़ी के बिना भी सिर्फ फैमिलीज़ की वजह से एक दूसरे के साथ जुड़ते थे और Family बनाते थे। तो ये सारे क्रिटिसिज्म है कि कुछ फैमिलीज़ जो होती हैं वो बिना मेन एंड वीमेन के डिज़ायर के ही बनती हैं और ये जो इनका सिद्धांत है वो लगभग एप्लीकेबल है मॉडर्न फैमिलीज़ के ऊपर। एंशियंट या जो ट्रेडिशनल फैमिलीज़ हैं उन पे ये बहुत ज़्यादा सटीक नहीं बैठता है। फिर अगर हम परिवार को थोड़ा सा देखने की, जानने की, समझने की कोशिश करें तो कह सकते हैं कि family is a small society and society is a large family. तो Family क्या है? ये अगर society है और ये Family है तो ये Family जो है इसी society का एक मिनिएचर फॉर्म है और ये society जो है इस Family का एक ब्रॉडर फॉर्म है। तो जब हम कहते हैं कि सारा विश्व एक परिवार है तो बेसिकली वसुधै वसुधैव कुटुंबकम या सभी मानव एक परमपिता की संतान है, इस तरीके की बातें करते हुए कहीं ना कहीं हम कॉन्सेप्ट ऑफ Family जस्टिस की बात करते हैं, यानी परिवार न्याय की बात करते हैं। अब परिवार न्याय क्या होता है? परिवार न्याय ये है कि जैस ये जो संस्थाएँ हैं, इन संस्थाओं के सदस्य आपस में वही संबंध स्थापित करते हैं जो कि परिवार के सदस्यों में होता है। तो जैसे एक Family है और इस Family में बहुत सारे सदस्य हैं और इन सदस्यों के बीच में एक जो रिलेशन है उसी तरीके का रिलेशन देखने को मिलता है हमें समाज, राज्य, विश्व और बाकी के अन्य बड़े वर्जन ऑफ Family में। और यहीं से परिवार की उत्पत्ति किसी समाज या संस्था से नहीं हुई है, ऐसी मान्यता है। क्यों? क्योंकि परिवार या Family अपने आप में एक मौलिक और अनादि संस्था है, यानी सबसे पहली प्रथम संस्था यही है। तो Family से बाकी संस्थाओं की उत्पत्ति मानी जा सकती है, बाकी संस्थाओं के कारण Family है ऐसा नहीं माना जा सकता है। बाकी अगर Family को फिर अलग तरीके से हम डिफाइन करने की कोशिश करें, बताने की कोशिश करें, तो कहा जा सकता है कि family is a small state, परिवार एक लघु राज्य है। जैसे कि परिवार एक लघु समाज है, उसी तरीके से परिवार एक लघु राज्य है। अब लघु राज्य का मतलब ये हुआ कि जैसे राज्य में बहुत सारे काम होते हैं, कर्तव्य होते हैं, उसी तरीके से परिवार में भी होता है। और राज्य की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है वो काफ़ी हद तक परिवार की उत्पत्ति के सिद्धांत के आधार पर ही किया गया है। जैसे कि जो राजा होता है उसे हमने पिता का वृहत रूप माना, और जो प्रजा होती है, जो सिटीजन्स हैं, उसे हमने संतान का वृहद रूप माना है। आप पुराने टेक्स्ट पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि जो राजा और प्रजा का संबंध है वो बहुत कुछ पिता और पुत्र के संबंध जैसा ही है। तो Family में एक स्टेट का मिनिएचर फॉर्म देखा जा सकता है। अब आगे हम ये भी कह सकते हैं कि family is a first school और नर्सरी ऑफ ह्यूमन बींग्स। अब देखिए कि परिवार जो है वो शिक्षा की आरंभिक पाठशाला है, ऐसा हम बचपन से ही सुनते पढ़ते आ रहे हैं। कहते हैं कि माँ जो है वो बच्चे की पहली टीचर होती है या उसका जो परिवार है उसकी वो पह, पहली नर्सरी होती है, और ये बात काफ़ी हद तक सही भी है। तो परिवार जो है वो हमारी शिक्षा की, हमारे व्यवसाय या उद्योगों की जो हमें शिक्षा मिलती है, यानी हमारा प्रोफेशन और बहुत सारी चीज़ें, उन सबको सिखाने की पहली फैक्ट्री है, पहली नर्सरी है। और ये सभी जो डेफिनेशंस हम दे रहे हैं ये लगभग एक तरीके से सब डेफिनेशंस हैं या सब क्वालिटीज़ हैं Family की। वो किसी न किसी फंक्शन के बारे में बता, जैसे Family है उसके कई फंक्शंस हैं, तो हर एक डेफिनेशन, हर एक डिस्क्रिप्शन किसी एक फंक्शन के बारे में बता रहा है। तो Family के न्यूमरस फंक्शंस होते हैं और ये सभी definition N number of functions की बात करते हैं। तो वास्तव में परिवार की परिभाषा देना कठिन है, जैसा कि हम जान ही चुके हैं, लेकिन फिर भी उसके जो कार्य हैं, उनके जो फंक्शंस हैं, उनको देखकर, उनको समझकर हम काफ़ी हद तक परिवार क्या है, कैसा है, उसकी कैसी परिभाषा होनी चाहिए, इन सबको समझने की कोशिश करते हैं। तो परिवार को यहाँ पर समझने के लिए कहा जाता है कि बहुत ज़रूरी है कि इन सभी पार्शियल डेफिनेशंस के परे जाकर थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करें कि परिवार में आखिर होते कौन हैं, परिवार के मेंबर्स क्या हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है परिवार के सदस्यों को समझने की। तो हम देखते हैं कि किसी एक परिवार में निम्नलिखित प्रकार के सदस्य हो सकते हैं, ये सारे सदस्य परिवार के माने जा सकते हैं। अब इसमें देखिए वेस्ट, ईस्ट और ट्रेडिशनल, मॉडर्न, इन सबको एक तरीके से मिक्सअप करके एक लिस्ट बनाने की कोशिश की गई है कि कौन-कौन से लोग परिवार के सदस्य सदस्य हो सकते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि ह्यूमन सिविलाइजेशन के हिस्ट्री में अगर देखा जाए तो Family की जो मेंबरशिप है उसको लेके बहुत कुछ चेंजेस हुए हैं। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि एक Family जो होती है उसमें एक फादर होगा, और आप जानते ही हैं कि जहाँ पर फादर होते हैं और उनकी प्रधानता होती है उसे हम पैट्रियार्कल society कहते हैं। तो वहाँ पर जो फादर है वो पूरे परिवार का एक तरीके से राजा है, उसका स्वामी है, उसका पालक है, वही पालता पोसता है। सदस्य सभी के सभी जो सदस्य हैं वो उसी पिता के अनुशासन में रहते हैं। फिर माता की बात कर सकते हैं। जो माता है परिवार की दूसरी जो मुख्य सदस्य होती है वो माता होती है। और मानव सभ्यता के बहुत प्राचीन काल में, अगर प्रागैतिहासिक काल में अगर हम लोग जाएं और देखें तो हम पाते हैं कि मैट्रियार्कल society हुआ करती थी और वहाँ पे माँ का स्थान जो है वो पिता के स्थान से ऊंचा हुआ करता था। और आप इन दोनों को यदि मिला दें तो संस्कृत में बहुत सारे शब्द मिलते हैं। जैसे एक शब्द मिलता है हमें दंपत्ति, दंपत्ति और पितरऊ। इस तरीके के जो शब्द हैं ये कहीं ना कहीं बताते हैं कि भारतीय जो समाज था या धर्म था उसमें स्त्री पुरुष या माता पिता को एक इकाई मानते थे। इसमें पति पत्नी दोनों हैं, इसमें माता पिता दोनों हैं। तो इससे यही पता चलता है कि ये लोग वास्तव में ये दो एंटिटीज़ नहीं हैं, बल्कि ये दो व्यक्तियों का एक संगठन है और यहाँ पर स्त्री और पुरुष एक दूसरे के पूरक हैं। एक के अभाव में दूसरा लगभग आधा ही है, वो पूरा नहीं माना जाता। इसीलिए स्त्री को अर्धांगिनी कहते हैं, पुरुष को अर्धनारीश्वर कहते हैं। खैर जो भी हो, राजनैतिक और आर्थिक दृष्टिकोण से यदि देखें हम तो पॉलिटिकली एंड इकोनॉमिकली जो फादर है उसका स्थान भले ही माँ से या मदर से ऊंचा हो, लेकिन social, moral, religious and cultural इन सारे पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो माता और पिता का महत्व लगभग एक बराबर होता है किसी भी Family में। तो ये तो पहले हो गए माता पिता किसी भी Family के सदस्य। अच्छा, माता की हम बात कर रहे हैं तो आपको पता ही है कि पिछले आ, पिछले काफ़ी वर्षों पूर्व या अभी भी कहीं कई कई जगह पे होता है जो पॉलीगैमी का कल्चर है, जहाँ पे कि कोई व्यक्ति कई सारी पत्नियाँ रख सकता है। वहाँ पे जब एक पिता की कई पत्नियाँ होती हैं तो अपनी माता के अतिरिक्त जो माताएं होती हैं उनके लिए एक शब्द मिलता है, उसे हम कहते हैं विमाता। और विमाता का स्थान माता के बराबर ही होता है Family में। जैसे कि राम की विमाता में सुमित्रा और कैकेयी को ले सकते हैं। तो जहाँ पर पिता की कई पत्नियां हैं वहाँ आपकी एक माँ होगी और आपके जो अन्य पिता की पत्नियां हैं वो आपकी विमाता होंगी, उनका भी स्थान बहु विवाह की प्रथा में देखा जाता है। खैर ये सब इतना अभी गौड़ हो चुका है, इस पर उतनी बात करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन चूंकि ये Social philosophy है तो इस इंस्टीट्यूशन को समझने के लिए, इनके मेंबर्स को समझने के लिए लगभग हमें ट्रेडिशनली भी कुछ कुछ बातें करनी होती हैं।
खैर, चिल्ड्रन भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं किसी Family का, और आप जानते हैं कि संतान या चिल्ड्रन में पुत्र और पुत्री दोनों ही आते हैं। पुत्र और पुत्री ही नहीं बल्कि जो पुत्र है और पुत्री हैं उनके जो पुत्र पुत्री हैं वो भी आते हैं। तो संतान का मतलब आपकी जो वंश परंपरा है उन सबको लिया जाता है। और कहा जाता है कि किसी Family में यदि संतान न हो तो वो Family शून्य है, उस Family को Family माना ही नहीं जाता है। तो खैर इस पर काफ़ी डिबेट हो सकता है कि ऐसी Family को Family माने कि ना माने जहाँ पे बच्चे हों या ना हों, और आप इस पर अपना ओपिनियन भी दे सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोगों का ये मानना है कि जो परिवार है उस परिवार का जो मेन मास्टर होता है वो चाइल्ड होता है। चाइल्ड ही उस परिवार का प्रभु है, क्योंकि उसी के पालन पोषण के लिए सारा ये सब चल रहा है, उसी को पालने के लिए, उसी को शिक्षित करने के लिए परिवार की संस्था है। और उसी पुत्र को जन्म दे के उसका विवाह करके हम दूसरे Family को पैदा करते हैं। तो एक Family विवाह परंपरा के द्वारा दूसरी Family को जन्म देता है और इसी तरीके से परिवार संस्था आगे बढ़ती रहती है, वो अपने अन्य परिवारों को बढ़ाती रहती है। अब चिल्ड्रन में भी अगर बात की जाए, पुत्र ख़ास तौर से ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि पितृसत्तात्मक Family में आपको पता ही है कि पुत्र का कितना बड़ा महत्व बताया गया था कि पुत्र न हो तो आपको एक तरीके से मोक्ष नहीं मिलेगा। तो दो तरीके के पुत्र भी देखने को मिलते हैं, जिन्हें हम औरस पुत्र कहते हैं और दत्तक पुत्र कहते हैं। जो आपकी अपनी संतान है, बायोलॉजिकल चाइल्ड, उसे औरस पुत्र कहते हैं, और जो एडॉप्टेड चाइल्ड होता है, जिसे आप गोद लेते हैं विधिवत, जब आपके अपने पुत्र नहीं होते, उन्हें हम दत्तक पुत्र कहते हैं। तो जैविक संतुष्टि के लिए तो ज़रूरी है कि आपका औरस पुत्र हो, यानी बायोलॉजिकल जो सेटिस्फैक्शन है या बायोलॉजिकल जो इमॉर्टैलिटी है उसके लिए आपका औरस पुत्र होना ज़रूरी है। लेकिन बाकी कोई भी ऐसा अंतर नहीं है जो कि दत्तक पुत्र में न हो या दत्तक पुत्र को औरस पुत्र से अलग करे। तो ये सारी चीज़ें हम देखते हैं और ऐसा बहुत सारे ट्रेडिशनलिस्ट लोगों का मानना है कि परिवार में कम से कम एक पुत्र तो होना ही चाहिए। खैर, ये बहुत डिबेटेबल है और आज के समय में इसकी मान्यता नगण्य होती जा रही है और ज़रूरी नहीं है कि पुत्र ही हो, पुत्रियाँ भी उतनी ही बराबर की हकदार हैं। और लोगों के कॉन्स्टिट्यूशंस में, कंट्रीज़ में, नेशंस में बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं और लोग बदल रहे हैं, समाज बदल रहा है, परिवार की अप, के अपने स्ट्रक्चर्स बदल रहे हैं। तो सदस्यों की संख्या, सदस्यों के स्ट्रक्चर, सदस्यों की मेंबरशिप पर भी काफ़ी कुछ असर देखने को मिल रहा है। खैर, आज भी ज़रूरी है परिवार में इनको देखा जाता है। स्लेव्स की बात करें तो प्राचीन काल में चाहे वो रोम का साम्राज्य रहा हो, चाहे इंडियन जो society रही हो, वहाँ पे दास प्रथा होती थी और जो दास होते थे वो परिवार के सदस्य माने जाते थे। और जितने ज़्यादा दा, दास होते थे लोगों के पास, उतना ही उस परिवार को श्रेष्ठ परिवार माना जाता था कि इनके इतने दास हैं। खैर, अभी तो दास प्रथा का उन्मूलन हो चुका है और अभी दासों का कोई ऐसा कल्चर नहीं है, उसकी जगह पे मेड कल्चर आ गया है जिसे भृत्य कहते हैं। तो हम भृत्य की बात करेंगे, इसे आप दास कह सकते हैं। तो दास कल्चर तो ख़त्म हो चुका है। भृत्य की बात करें यदि तो भृत्य का मतलब होता है सेवक या फिर आपके जो मेड हैं, आज के मॉडर्न डे फैमिलीज़ में हम लोग मेड रखते हैं, उस तरीके की है, घरेलू नौकर कह सकते हैं। इसमें भी दो प्रकार के घरेलू नौकर होते हैं या मेड होते हैं। पहले जो आ, कुछ समय के लिए आते हैं और आपका काम करते हैं और चले जाते हैं अपने परिवार में, और दूसरे जो पूरे टाइम आपकी Family में ही रह के आपकी Family की सेवा करते हैं। तो ये दो तरीके के लोग होते हैं। इसमें इनको ज़्यादातर Family का सदस्य नहीं माना जाता है और इनको माना जाता है। खैर, नेक्स्ट है गेस्ट यानी अतिथि। अतिथियों को भी, गेस्ट को भी परिवार का सदस्य माना गया था प्राचीन काल में। ये लेकिन अस्थायी सदस्य होते थे जो कब आते थे, थोड़े दिन रहते थे और चले जाते थे। लेकिन यदि इसकी बात आज के समय में की जाए तो लगभग हम सभी लोग अपने माता-पिता के घर में, अपने परिवार में गेस्ट की तरह ही हैं, क्योंकि हम लोग भी अपने घर पे नहीं रहते हैं और कभी जाते हैं, थोड़े दिन रहते हैं, फिर चले आते हैं वापस। तो ये जो कल्चर है कि आज के समय में अतिथि को अपने परिवार का सदस्य नहीं माना जाता है, बल्कि वो एक स्ट्रेंजर है, एक रिलेटिव है, एक फ्रेंड की तरह हो गया है जो आता है, घूमता है और चला जाता है। ज़्यादा दिन आप किसी के घर गेस्ट बन के नहीं रहते हैं। पहले ये बहुत होता था। तो आर्थिक कारणों से कुछ परिवर्तन हुए हैं। पहले लोग ज़्यादा भरे पूरे थे, लोगों के पास इतना था कूत, लोग खाते थे, खिलाते थे। अभी लोग थोड़े, चाहे आप कहें कि वो श्रिंक हो गए हैं मॉरली, या फिलैंथ्रोपी कम हो गई है, या समाज का स्ट्रक्चर चेंज हो गया है, या लोग बिजी हो गए हैं। Reason might be anything, you can give your own opinion, but ये सिस्टम अभी बंद हो चुका है। गेस्ट को आप अपने परिवार का सदस्य नहीं मानते हैं। इसके अलावा टीचर्स होते थे पहले, जिन्हें आप गुरु या आचार्य कहते थे, तो बच्चों को शिक्षा देते थे। हर एक परिवार के अपने गुरु होते थे और वो बच्चों को पढ़ाते भी थे और माता-पिता का स्पिरिचुअल जो पथ प्रदर्शन है, आध्यात्मिक पथ प्रदर्शन है, वो भी किया करते थे। तो एंशिएंट इंडियन कल्चर हो या फिर एंशिएंट यूनानी कल्चर हो, ग्रीक का कल्चर हो, उन सभी जगहों पर ये देखने को मिलता है। यहाँ तक कि प्लेटो के रिपब्लिक में भी ऐसा मिलता है, महाभारत, रामायण, ये सब आप अगर देखेंगे तो हर जगह आपको ऐसा दिखेगा कि सबके एक कुल आचार्य हुआ करते थे, कुल गुरु हुआ करते थे। और अभी ये चेंज हो गया है। बाद में बीच में थोड़ा सा मॉडर्न फिलोसॉफी के टाइम पे ट्यूटर का एक कल्चर शुरू हुआ था और बहुत सारे जो संपन्न परिवार होते थे वो ट्यूटर हायर करते थे, जो ट्यूटर उनके घर में रह के पढ़ाया करते थे। हालांकि ये भी अभी चलन में है, लेकिन वो ट्यूटर लगभग वैसे ही हैं जो आते हैं, एक घंटे के लिए पढ़ाते हैं और परिवार के सदस्य की तरह नहीं हैं, बट कहीं-कहीं चलन में, बोलचाल की भाषा में उनको परिवार का सदस्य कंसीडर किया जाता है। इसी तरीके से प्यूपल्स या स्टूडेंट्स को भी परिवार का सदस्य मानते थे।
कि बहुत सारे कल्चर में ऐसा पाया जाता है एंशिएंट टाइम में कि स्टूडेंट्स अपने गुरु के घर में जाकर रहते थे, उनका काम करते थे, उनका हाथ बटाते थे और शिक्षा प्राप्त करते थे और वो उनके परिवार के सदस्य रहते थे और आपस में वो गुरु भाई गुरु बहन की तरह एक दूसरे को देखा करते थे और गुरु के लिए वो शिष्य उनके पुत्र के ही समान हुआ करते थे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मेंबरशिप है Social institution में। खैर पेट्स की बात करें तो पालतू पशु आज भी आज भी ये परिवार के सदस्य माने जाते हैं और प्राचीन काल से ही देखा जाता है कि बहुत सारे सोसाइटीज़ में लोगों ने कई बार तो आर्थिक दृष्टि से ऐसे जानवर पाले जो उनको मदद करते थे उनके लाइफ को अच्छा बनाने में और फिनेंशियली उनको स्ट्रॉन्ग करते थे, जैसे कि गाय, बैल इत्यादि होते थे। और कुछ ऐसे होते थे जो मनोरंजन के लिए पाले जाते थे। तो मनोरंजन के लिए जैसे आप पालते थे तो आ, कुछ लोगों ने तोता पाल लिया, कुछ ने खरगोश पाल लिया या कुत्ता पाल लिया, तो ऐसे बहुत सारे जीव लोग पाला करते थे और वो उनके परिवार के सदस्य होते थे। आज के समय में देखा जाए तो भले ही आपके बच्चे हों या ना हों, वेस्ट के कंट्रीज़ में ज़्यादातर फैमिलीज़ में कम से कम एक पेट ज़रूर रहता है, वो चाहे कैट हो चाहे डॉग हो, वो पालते हैं और उनका पालन पोषण ठीक उसी तरीके से करते हैं जैसे कोई अपने बच्चे का किया जाता है। तो ये आज भी परिवार के सदस्य हैं और बेहद इंपॉर्टेंट सदस्य हैं। एक और बहुत इंपॉर्टेंट सदस्य की बात यहाँ पे करनी ज़रूरी है, वो है कुल देवता। हालाँकि कुल देवता का स्थान आजकल मरे हुए पूर्वजों ने ले लिया है, लेकिन अभी भी गाँव में जो लोग रहते हैं या बिलोंग करते हैं वो जानते होंगे कि हर एक परिवार के अपने कुल देवता होते हैं और उनको परिवार का सदस्य मानते हैं। परिवार में कुछ भी अच्छा या बुरा या कोई त्यौहार होता है, कुछ भी होता है, तो उनको भी उसी तरीके से शामिल किया जाता है, उनको याद किया जाता है, उनके लिए भोग लगाया जाता है जैसे बाकी लोगों के लिए। तो ये परिवार की जो सदस्यता है, इनके जो विभिन्न प्रकार हैं वो लगभग डिफरेंट डिफरेंट टाइम में डिफरेंट डिफरेंट रही हैं और हमेशा से ये एक दूसरे के सहायक रहे हैं, एक दूसरे को हेल्प करते गए हैं। लेकिन जैसे जैसे डेमोक्रेटिक कल्चर बढ़ता गया वैसे वैसे हमने देखा कि परिवार के जो सदस्य थे उनके टाइप्स घटते गए। आजकल इतने परिवार में सदस्य नहीं होते, बहुत कम सदस्य होते हैं, ज़्यादातर तो माता पिता और बच्चे, वो भी कैसे बच्चे, जो अविवाहित बच्चे हैं। तो फादर हो गए, आपके मदर हो गए और अनमैरिड चिल्ड्रन, बस यही एक परिवार के सदस्य रह गए हैं। इतना अंतर आ गया है परिवार के स्वरूप में। तो ये न्यूक्लियर Family का कॉन्सेप्ट आजकल चलन में है और इसीलिए मॉडर्न टाइम में जो Family है उसकी मेंबरशिप बहुत चेंज हुई है और ब्लड रिलेशन ही प्रोमिनेंट रह गया है। इसलिए टीचर्स हों चाहे आपके स्टूडेंट्स हों या फिर आपके गेस्ट हों, फ्रेंड्स हों, ये अब आपके परिवार के सदस्य नहीं रह गए हैं। लेकिन ये बहुत ही डिबेटेबल इशू है क्योंकि आप अगर आज के स्ट्रक्चर की बात करें तो आप इस Family के स्ट्रक्चर को और एक्सपेंड कर सकते हैं और इस पर अपना ओपिनियन दे सकते हैं। जब चार फ्रेंड्स मिलके कहीं अपार्टमेंट लेके एक साथ रहते हैं तो उनको Family कहेंगे कि नहीं, या आप हॉस्टल में रहते हैं या आप कहीं रहते हैं तो वहाँ पर आप उसकी उसको Family की तरह देखेंगे कि नहीं। ये बहुत सारे अन्य क्वेश्चंस हैं, ओपन क्वेश्चंस हैं, आप डेलिबरेट करिए और सोचिए और इसमें क्या जोड़ सकते हैं, क्या घटा सकते हैं, आप अपना ओपिनियन देने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं। अब देखिए, हम बात कर लेते हैं परिवार के जो प्रकार हैं, Family के जो टाइप्स हैं या काइंड्स हैं, उन पर बात करें तो तीन तरीके के टाइप्स बहुत ही पॉपुलरली हमें मिलते हैं। पहला है प्योर ट्राइबल Family, जिसे वन्य परिवार कहते हैं, जंगल Family कहते हैं। और अगर भारतीय सभ्यता में देखें तो मनु और शतरूपा की बात कर लें या फिर पाश्चात्य सभ्यता में आदम हव्वा, एडम ईव की बात करें, वहाँ से सृष्टि का प्रारंभ माना जाता है। और मेटाफिजिक्स में जैसे हम कहते हैं कि जो गॉड और जो प्रकृति है, यानी पुरुष और प्रकृति आप कह लीजिए, वो मिल करके सृष्टि की रचना करते हैं। या फिर आप कह सकते हैं कि जो एक जड़ तत्व है और एक जो कॉन्शियस तत्व है वो मिल करके ब्रह्मांड की स्थापना करते हैं या उनकी रचना करते हैं। वैसे ही जो सोशल लाइफ है उसका प्रारंभ हमेशा एक स्त्री और पुरुष, एक मेल और एक फीमेल, इनको मिला करके होता है। और ये इसी, यहीं से शुरू हो जाती है एक आदिम परिवार की अवधारणा। और यहाँ पर जो Family बनती है वो Family जो शुरू शुरू में बनी थी, उनका कोई ऐसा अपना कोई स्ट्रक्चर्ड घर नहीं था या कोई जगह निश्चित नहीं थी कि ये ऐसा है वैसा है। तो बेसिकली वो जन, जंगल में रहते थे और अनजाने में ही अनडेलिबरेटली वो एक परिवार में बंधे हुए थे। इसी को वन्य परिवार कहा जाता है, जो कि आज के समय में ना के बराबर देखने को आपको मिलेगा। सेकेंड काइंड ऑफ family है मैट्रियार्कल Family, जिसमें कि मदर सेंटर में होती है और आपको पता है कि माता केंद्र बिंदु में रहेगी, पिता का स्थान गौण हो जाएगा और घर की स्वामिनी वही होगी। और पहले अगर देखा जाए तो सिंधु घाटी सभ्यता में आपको इसके प्रूफ भी मिलते हैं कि मैट्रियार्कल Family एग्जिस्ट करती थी और अभी भी कुछ ट्राइबल कल्चर में मैट्रियार्कल Family देखने को मिलती है। लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि ऐसा परिवार जब था तो धीरे-धीरे क्या हुआ कि स्त्री और पुरुष के शक्ति परीक्षा में स्त्रियाँ जो हैं वो बहुत वीक साबित हुई, पुरुष जो है वो सबल था या शक्ति रूप, शक्ति के रूप में वो ज़्यादा पावरफुल था, तो इसलिए वो डोमिनेट कर गया और फिर पैट्रियार्कल Family बन गई। खैर, इसमें फैक्चुअल क्लैरिटी कितनी है, फैक्चुअल ट्रुथ कितना है, ये तो डिबेट का इशू है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि मैट्रियार्कल Family एग्जिस्ट करता था और वाइडली डोमिनेंटली एग्जिस्ट करता था, फिर धीरे धीरे ये पैट्रियार्कल Family में कन्वर्ट होता चला गया। अब पैट्रियार्कल Family बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोग जानते हैं कि जहाँ पर फादर सेंटर में होता है, परिवार का जो मुखिया होता है वो पिता होता है, और जो मॉडर्न Family सिस्टम है वो लगभग इसी पैट्रियार्कल Family से निकल के आई है, जहाँ पे कि परिवार के बाकी सभी सदस्य गौण होते हैं, पिता ही प्रधान होता है, और एक पिता के जितने पुत्र होते हैं, उनके जितने पुत्र होते हैं, वो सब अगली पीढ़ी के पुत्र आ, आ, उसी परिवार के सदस्य माने जाते हैं।
तो समाज में जब हम अर्थव्यवस्था को ऐसे देखते हैं कि एग्रीकल्चरल जो टाइम था या कृषि जब प्रधान थी, तो बेसिकली जो परिवार थे वो संयुक्त परिवार हुआ करते थे। लेकिन अभी आज के समय में न्यूक्लियर Family होते जा रहे हैं और ये दोनों ही परिवार का जो संगठन है, इनका जो स्ट्रक्चर है, वो बेसिकली पैट्रियार्कल Family से ही निकल के आता है। और यहाँ पर जॉइंट Family क्या है, यूनिक Family क्या है, आप ये जानते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ रहेंगे, ये नंबर में बहुत बड़ा होगा, ये बहुत छोटा होगा, यहाँ पे बेसिकली पति पत्नी और बच्चे ही होंगे। तो इस तरीके से परिवार के टाइप थे। और बेसिकली क्यों टूटा जॉइंट Family, इसके तो बहुत सारे रीजंस हैं। ज़्यादातर आप अपना दिमाग लगाएंगे तो आपको भी पता चलेगा कि जब बहुत बड़ा परिवार होता है तो वो परिवार एक राज्य की ही तरह इकाई है और उसके पालन पोषण में उतने ही ज़्यादा हमें डिपार्टमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, उतना काम की ज़रूरत पड़ेगी और इतना काम संयुक्त परिवार में लोग कर नहीं पाते हैं, एक दूसरे पर अपनी जिम्मेदारियां टालते हैं, फिर द्वंद्व होने लगते हैं, झगड़ा होता है, भाई भाई का झगड़ा हो रहा है, देवरानी जेठानी का, सास बहू का। तो ये जो झगड़े होते हैं परिवार के, वही परिवार के विघटन का कारण बनते हैं। और संयुक्त परिवार में ज़्यादातर ये देखा जाता है कि कुछ लोगों पर ही पूरे परिवार का जो दायित्व है वो आ जाता है और ज़्यादातर लोग जो हैं वो परिवार में उतनी मदद नहीं करते हैं। तो इसीलिए कई बार कहावत भी है कि पहले संयुक्त परिवार में एक कमाता था, दस खाते थे। तो लगभग वही कहने का अर्थ है कि दस निकम्मे भी हों तो वो चल जाता था। तो कहीं ना कहीं न्यूक्लियर Family आपको सेल्फ डिपेंडेंट बनाने के लिए भी ज़रूरी है कि अगर आपको हमेशा से प्रोटेक्शन मिलता रहेगा और आपका काम चल जाएगा Family में, तो मे बी आप कभी सेल्फ सफिशिएंट होंगे ही नहीं या सेल्फ रिलायंस कभी सीखेंगे ही नहीं। तो इसके बहुत सारे प्रोज कॉन्स हो सकते हैं, इस पर आप सोचिएगा कि जॉइंट Family इज़ गुड और nuclear family is good and come up with your own opinion. खैर, तो जो न्यूक्लियर Family है उस पर भी थोड़ा सा अगर हम लोग देखें तो यहाँ जो बच्चा है, जो चाइल्ड है, वही न्यूक्लियर होता है और उसी के लिए परिवार होता है। तो परिवार के इन सभी रूपों के जितनी हम लोग बात करते हैं उतना ही ऐसा लगता है कि प्राचीन काल में अगर एक हायरार्की देखें तो प्राचीन काल में जो Family थी वो उस वो धीरे धीरे विका विकसित होती गई, विकसित होती गई और अभी हम जहाँ पर आ गए हैं वो बड़े रूप से छोटे रूप की तरफ आ रहे हैं, यानी बड़ी Family से छोटी Family बनती जा रही है। और जहाँ पे बहुत कॉन्शियस नहीं हुआ करता था Family, एक तरीके से अनकॉन्शियस फॉर्म हुआ करता था, अब हम बहुत ही कॉन्शियस लेवल पर आ रहे हैं। तो धीरे धीरे ये सारे चेंजेस होते जा रहे हैं। ऑल्सो हम कह सकते हैं कि पहले जो फैमिलीज़ होती थी वहाँ जो सेंटर ऑफ जो अटेंशन होता था या सेंटर ऑफ द पावर होता था वो बहुत ही जो महत्वपूर्ण सदस्य जैसे कि पिता उनके पास था, जो कि सबल थे। अब धीरे धीरे आजकल की Family में ये सेंटर ऑफ द पावर सबसे निर्बल व्यक्ति पे आ गया, जैसे कि शिशु, चाइल्ड। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं परिवार के स्ट्रक्चर में जो बदलाव है उनके टाइप्स को देखने पे, स्टडी करने पे पता चलती हैं और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है।
और इसके बाद अब हम लोग थोड़ी सी बात कर लें कि आखिर Family का बेसिस क्या है, परिवार को आधार कहाँ से मिलता है, ये परिवार होता कहाँ से है। तो देखिए, कुछ बायोलॉजिकल एटीट्यूड्स हैं, जैविक प्रवृत्तियाँ हैं जिनके कारण परिवार को आधार मिलता है या परिवार बनते हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि बहुत सारे पक्षी और पशुओं में, जैसे शेर हुआ या जो सियार होते हैं, चक ये चकई चकवा होते हैं, गौरैया होते हैं, कौवा होते हैं और बहुत सारे ऐसे जानवर हैं, सांपों को भी इसमें रखा जा सकता है कुछ प्रजातियों को, वो सभी मोनोगैमिक होते हैं और वो विवाह या परिवार जैसी संस्था के रूप में रहते हैं। तो ऐसा लगता है कि वो बायोलॉजिकल जो एटीट्यूड है वो सिर्फ इन जीव जंतुओं में नहीं बल्कि मनुष्यों में भी है। इसके अलावा बायोलॉजिकल नीड तो ये भी है कि मनुष्य का जो जो बच्चा होता है, जो ह्यूमन चाइल्ड होता है, वो बहुत ही असहाय होता है, इतना फ्रजाइल होता है और इतना हेल्पलेस होता है कि जितना शायद ही किसी पशु पक्षी का हो, क्योंकि दूसरे पशु पक्षियों के बच्चे तो माता पिता के बिना सर्वाइव भी कर जाएं, पर यदि परिवार न मिला छोटे बच्चे को, मनुष्य के बच्चे को, तो वो जीवित ही नहीं रह सकता है। तो उसके लिए तो एक नेचुरल नेसेसिटी है Family. प्लस इसके अलावा बायोलॉजिकल के अलावा साइकोलॉजिकल एटीट्यूड भी होते हैं, जैसे कि हम हमारे अंदर जो ज्ञान है, हमारी जो भावनाएं हैं या इच्छा है, नॉलेज, डिज़ायर, फीलिंग्स एटसेट्रा, ये सब हमें परिवार में रहने के लिए प्रेरित करती हैं या परिवार बनाने के लिए एक आधार प्रदान करती हैं, क्योंकि ये सभी एक साथ मिला करके ह्यूमन कॉन्शियसनेस या मानव चेतना बनाती हैं। और ये जो ह्यूमन कॉन्शियसनेस है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जिसकी वजह से हम ऐसा सोचते हैं कि जो हमारे अंदर काम वासनाएं हैं उनके अतिरिक्त हमारे अंदर कुछ और भी चीज़ें हैं, जैसे कि हम अमर होना चाहते हैं या अपने आप को अनेक रूपों में व्यक्त करना चाहते हैं। और वेदांत की भाषा में कहें तो एको हम बहुस्याम प्रजाये, यानी कि मैं बहुत सा हो जाऊं और बहुत सारे संतानों को जन्म दूं और अपनी चेतना को बहुत सारी चेतनाओं में प्रसारित करूं, इस तरीके की इच्छाएं भी होती हैं मनुष्यों में और इसीलिए वो अपनी खुद की संतान पैदा करते हैं। फिर संतान को पैदा करने के बाद उनके जो इमोशनल अटैचमेंट्स होते हैं कि उनका पालन पोषण करना है, उनको उनको प्यार करना है, उनको अपना सब कुछ देना है जो कमाया है, उनको सिखाना है, उनको योग्य बनाना है और फिर उनके थ्रू अपनी आत्मा का दर्शन करना है, यानी अपने बच्चों के थ्रू अपने उन इम्परफेक्शंस को परफेक्ट करना है जो हम खुद नहीं कर पाए। तो ये सारे जो साइकोलॉजिकल नीड्स हैं, हमारे इमोशनल नीड्स हैं, हमारे डिज़ायर्स हैं, हमारी फीलिंग्स हैं, उन सबको परिवार बनाने के लिए आधार की तरह से देखा जाता है। फिर इकोनॉमिकल रीजंस हैं, पॉलिटिकल रीजंस हैं, एजुकेशनल पर्पसेस हैं, इन सब की वजह से Family आती है, अपने स्वरूप में आती है। जैसे कि इकोनॉमिकल रीज़न में बात किया जाए तो Family को सस्टेन करने के लिए इकोनॉमिकल रीजंस तो चाहिए ही। आ, कहा भी गया है, महाभारत में कहा गया कि धनात् कुलम प्रभवती, यानी कि जो धन है उसी से कुल का व्यापार संपन्न होता है। धन ही ना हो तो परिवार कैसे चलेगा? तो धन नष्ट हो जाता है तो परिवार नष्ट हो जाता है। शंकराचार्य ने कहा नष्टे द्रव्य क परिवार कह परिवार, यानी कि यदि परिवार का धन नष्ट हो जाए तो वो कैसा परिवार है, वो परिवार नहीं रहेगा। आप जानते भी हैं कि कोविड में क्या हुआ, कई सारे परिवार ख़त्म हो गए, उनके पास खाने के लिए नहीं था। जिनके पास धन नहीं होगा, इस तरह की कोई पैंडेमिक आ जाए या कोई एपिडेमिक आ जाए, कुछ बीमारियां फैल जाएं और आपको आपके घर में कैद कर दिया जाए, आपको किसी और से मिलने जुलने न दिया जाए और आपके घर में यदि धन नहीं है तो क्या आप सस्टेन कर पाएंगे? आप खाए बिना मर जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। पॉलिटिकल जो रीजंस हैं उसमें देखा जा सकता है कि ह्यूमन बीइंग्स एक पॉलिटिकल बीइंग है, ऐसा कहा था अरिस्टोटल ने भी। हम तो सोशल बीइंग हैं, हम पॉलिटिकल बीइंग हैं। तो स्वभाव से ही हम लोग क्या चाहते हैं, शासन करना चाहते हैं, यानी डोमिनेट करना चाहते हैं, रूल करना चाहते हैं। और हर एक व्यक्ति, कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति भी वो अपने इस डिज़ायर को फुलफिल करना चाहता है। तो कैसे करता है? शादी करके अपनी ब-, अपनी पत्नी पे, अपने बच्चों पे शासन स्थापित करता है और इससे, इससे उसके अंदर का जो, जो वो स्वाभाविक प्रवृत्ति है वो सैशिएट होता है। कहीं ना कहीं उसको लगता है कि चलो मेरे अंदर का ये जो राजनीतिज्ञ है वो परिपूर्ण हो रहा है। तो ये जो कामना है, उसी कामना से व्यक्ति विवाह करता है, संतान उत्पन्न करना है। ये बहुत सारे लोगों का मानना है, बहुत सारे थिंकर्स का मानना है जो ये मानते हैं कि जो परिवार हैं वो राजनीतिक कारणों से उत्पन्न होते हैं और राजनीतिक कारण भी एक कारण है, परिवार का आधार बनता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं परिवार, बहुत सारे दो परिवार हैं जो राजनीतिक फैमिलीज़ हैं, वो एक दूसरे के साथ जुड़ते कैसे हैं? राजनीति के आधार पे। तो पॉलिटिकल फैमिलीज़ अपने पॉलिटिकल अलायंस को मजबूत करने के लिए शादी विवाह के संबंध बनाते हैं। सेम तो यहाँ पे आप इकोनॉमिकल में भी जा सकते हैं कि दो बिजनेस फैमिलीज़ आपस में रिलेशन बनाते हैं, एक दूसरे को अपना परिवार बनाते हैं ताकि वो इकोनॉमिकली सस्टेन कर सकें। तो ये बहुत सारे रीजंस हैं, बहुत बातें की जा सकती हैं इन पे, लेकिन बस इनको आ, इनके मूल में समझ लेना है कि हाँ ये एक बेसिस देती हैं Family के लिए। एजुकेशनल पर्पस भी है, जैसे मनुष्य जो है वो जो कुछ भी सीखता है वो अपनी अगली पीढ़ी को देना चाहता है। हम जो जानते हैं वो चाहते हैं कि हम, हम हमारा परिवार सीखे। तो जो ज्ञान संतान की प्राकृतिक संस्था है उसमें क्या हुआ कि परिवार के अलावा जो एक दूसरी संस्था है जिसे हम स्कूल कहते हैं, स्कूल या कॉलेजेस या विद्यालय, ये सब भी आ गए। और धीरे-धीरे जो परिवार का ये काम था कि उसको शिक्षा देना है, बच्चों को सिखाना है, वो कॉलेज की तरफ, नर्सरी, किंडरगार्टन, उनकी तरफ चला गया। लेकिन फिर भी परिवार में जो सिखाया जाता है वो आज भी कोई स्कूल, कोई विद्यालय, कोई कॉलेज आपको नहीं सिखा सकता। तो आपकी जो, जो एजुकेशनल जो ट्रेनिंग है, जो फर्स्ट ट्रेनिंग है, वो तो आपकी Family से ही आती है। और इसीलिए जिसकी जैसी Family, जिसके जिसकी जैसी पारिवारिक शिक्षा दीक्षा होती है, उसका वैसा संस्कार बनता है और आगे उसका बहुत बड़ा असर, बहुत बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है।
तो आप कह सकते हैं कि Family एक कल्चरल, रिलीजियस और एथिकल इंस्टीट्यूशन है। ना तो ये केवल सामाजिक नहीं बल्कि समाज में जो अन्य फंक्शंस हैं, सांस्कृतिक, राजनैतिक, धार्मिक, अन्य जो भी फंक्शंस हो सकते हैं इंस्टीट्यूशंस के, वो सब आपको परिवार में देखने को मिलते हैं और इसीलिए परिवार बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कहा गया कि ये जो पांच यहाँ पे आपको बेसिस ऑफ Family देखने को मिल रही हैं, यदि इन्हें बांटा जाए तो ये जो दो हैं ये एक तरीके से यांत्रिक या मैकेनिस्टिक दिखाई देती हैं और बाकी की जो तीन हैं वो कहीं ना कहीं पर्पसिव या टीलियोलॉजिकल दिखाई देती हैं। प्रोफेसर संगमलाल पांडे का ऐसा मानना है और उन्होंने ऐसा कहा भी है कि तीन कुछ पर्पस से होती हैं और बाकी दो जो हैं वो तो ऐसे ही मैकेनिकली चल रही हैं क्योंकि ह्यूमन बीइंग होने के नाते आप इस तरीके के आधार देते हैं। अब परिवार की बात कर ही रहे हैं तो परिवार के फंक्शंस की बात कर लेते हैं। परिवार में बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। परिवार के कार्यों में एक तो है कि कॉन्जुगल लाइफ को मेंटेन करना, स्त्री पुरुष का जो आपसी जीवन है जो कि प्रेम पे, वात्सल्य पे, एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन पे, अंडरस्टैंडिंग पे, ट्रस्ट पे डिपेंड करता है, उनकी पूर्ति कराना एक कार्य है जहाँ पे आपकी सेक्सुअल डिज़ायर्स कंप्लीट होती हैं और आप एक दूसरे से प्रेम करते हैं, साथ रहते हैं और वो कोऑपरेशन, वो नीड, वो ट्रस्ट, वो रिलेशनशिप, वो इंटीमेसी डेवलप करते हैं। इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है, ये एक Family का फंक्शन है। दूसरा प्रोक्रिएशन एंड चाइल्ड रियरिंग है कि आपको अपने बच्चों का पालन पोषण करना है, उन्हें बढ़ाना है, उन्हें सिखाना है। और इसके लिए चाणक्य नीति दर्पणम में चाणक्य का एक श्लोक है जो बहुत ही फेमस है। वो कहता है कि लालयेत पंचवर्षाणि दशवर्षाणि ताड़येत प्राप्ते तु षोडशे वर्षे पुत्रम मित्र वदाचरेत। यानी कि जो संतान है उस उसका पालन पोषण करने के लिए माता पिता को क्या करना चाहिए, पाँच साल तक बच्चे का दुलार करना चाहिए। तो ज़ीरो से फाइव ईयर्स, पाँच साल तक आपको प्यार करना है। फिर उसके बाद दस वर्ष तक, यानी छः वर्ष से लेके पंद्रह वर्ष तक, ये दस वर्ष का जो समय है वहाँ पर आपको क्या करना है, उनको ताड़ना देनी है, उनके साथ थोड़ा स्ट्रिक्ट होना है। और फिर सोलह वर्ष ऑनवर्ड्स, इसके बाद आपको उनके साथ मित्रवत व्यवहार करना है। इस तरीके से उन्होंने बांट के सिखाने की, दिखाने की कोशिश की है कि कैसे माता-पिता को अपने बच्चों का पालन पोषण करना चाहिए, कब उनको डांटना सही नहीं है, कब उनको डांटना सही है और कब उनके साथ मित्रवत व्यवहार किया जाए, इसको इस स्केल से समझाने की कोशिश की है चाणक्य ने। तीसरा काम क्या है, मैरिज। मैरिज यानी विवाह। विवाह परिवार में रह के होता है, तो परिवार का एक काम है कि वो अपने बच्चों का विवाह तय कराता है, उनका विवाह करता है। ये बहुत बड़ा काम है। आज भी आप देखेंगे कि माता-पिता सोचते हैं कि अपने अपने सभी बच्चों की शादी वादी कर दें और मुक्त हो जाएं। उनका एक ही ये ध्येय रहता है कि मेरे सभी बच्चों की शादी हो जाए, उनका अपना परिवार हो जाए और तब वो अपने आप को मुक्त समझेंगे। यानी कि विवाह एक कार्य की तरह है, परिवारों में इसे एक कार्य की तरह देखा जाता है। खैर ये तो इंडियन इस society में आज भी देखने को मिलता है, लेकिन वेस्टर्न society और उसके प्रभाव से, और सिर्फ वेस्टर्न society का प्रभाव नहीं कहेंगे बल्कि बहुत प्राचीन काल में ये इंडियन society का भी प्रभाव था और इंडियन society भी ऐसी थी कि शादियाँ बच्चे तय करते थे, न कि उनके माता-पिता, जिसे आप लव मैरिज कहते हैं, जहाँ पे कि स्त्री पुरुष एक दूसरे को चुनते हैं। तो खैर, विवाह चाहे जो तय करे, माता-पिता तय करें या बच्चे खुद से तय कर लें, लेकिन ये तो सर्वसामान्य है कि विवाह परिवार का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कार्य है। फिर एजुकेशन, एजुकेशन एक बहुत ज़रूरी कार्य है किसी भी Family में। तो क्योंकि Family में ही रह के बच्चा जो है उठना बैठना चलना फिरना खाना पीना बोलना, सफाई कैसे करनी है, हाइजीन मेंटेन करना, कपड़े पहनना, लोगों को ट्रीट करना, मोरालिटी, ये सब चीज़ें यहीं से सीखता है। और मान लीजिए कि यदि आप आपके आसपास किसी बच्चे के पैदा होते उसे कोई सियार उठा ले जाए, कोई भेड़िया उठा ले जाए, तो आप सोचिए कि दस साल बाद यदि आप उस बच्चे को पाएंगे तो क्या उसे मनुष्य के बच्चे की तरह रिकॉग्नाइज कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि वो बच्चा ये परिवार नहीं पाया, ये पालन पोषण नहीं पाया, तो वो मानव शिशु बन ही नहीं पाया। वो जो मानव परिवार से शिक्षा मिलती है वो न मिलने के कारण आप मानव शिशु बन ही नहीं सकते। इसीलिए परिवार से हमें जो नैतिक शिक्षा मिलती है, जो धार्मिक शिक्षा मिलती है, या जो हमें अच्छे बुरे का ज्ञान होता है, ये सब बहुत ज़रूरी होता है। तो चाहे वो हमारे धार्मिक रीति रिवाज हों या फिर त्यौहार हों, फेस्टिवल्स, या फिर व्रत हों, फास्टिंग्स एटसेट्रा, ये सब हमें यहीं से मिलता है कि भगवान क्या है हमारे, हमारा इतिहास क्या है, हमारे देश का इतिहास क्या है, हमारी लोक संस्कृति क्या है, हमारा लोक साहित्य क्या है। तो बहुत सारी कहानियाँ, कविताएं और इतिहास, ये सब चीज़ हम अपने परिवार से सीखते हैं। तो परिवार का क्या महत्व है आप इसी से समझ सकते हैं कि आप सभी एक Family से आते हैं और आप किसी स्कूल कॉलेज में आने से पहले कितना कुछ जानते थे, सीखते थे, समझते थे, वो सब आपने कहाँ से पाया? अपनी Family से पाया। तो खैर, इन शिक्षाओं के अतिरिक्त यदि देखा जाए तो Family में ही हम लोगों को अक्षर ज्ञान करा दिया जाता है, अल्फ़ाबेट्स, गिनती, पहाड़ा, स्कूल जाने से पहले ही बच्चों को हम लोग घर में ही सिखा देते हैं। तो ये सारा विद्याभ्यास का जो प्रारंभ है वो Family में ही होता है। खासतौर से आजकल देखा जाए तो आधुनिक Family या मॉडर्न फैमिलीज़ में माता पिता चूँकि दोनों वर्किंग हैं, इसलिए बच्चे को ये सिखाने का टाइम नहीं मिल पाता और इसीलिए किंडरगार्टन, क्रैश और नर्सरी जो स्कूल्स हैं वहाँ पे ये सारे काम कराए जा रहे हैं। लेकिन ये कहना उचित होगा कि बच्चे को जो माहौल और ये जो शिक्षा, जो प्राथमिक शिक्षा है जो घर में मिलती है, उसका कोई सब्सटीट्यूट ये क्रैश, किंडरगार्टन और स्कूल नहीं हो सकता है। खैर, इन सब के अलावा फाइनेंशियल वर्क्स भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है Family का। तो आपको पता है कि कुछ परिवार बहुत संपन्न होते हैं, कुछ बहुत गरीब होते हैं। और बहुत सारे लोग का, खासतौर से कम्युनिज्म का ये मानना है कि इस तरीके का जो जो खाई है, एक बहुत ही रिच Family और एक बहुत ही पुअर Family में जो देखने को मिलता है, इसकी वजह से society में बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज आती हैं, बहुत सारे ईर्ष्या या द्वेष, ये हेट्रेड, ये सारी चीज़ें, कॉन्फ्लिक्ट्स, क्लैशेस, ये सब पैदा हो जाते हैं और इससे समाज खतरे में पड़ जाता है। तो आज के समय में धीरे-धीरे ऐसा हुआ है कि परिवार लगभग सभी मिडिल क्लास की तरफ बढ़ रहे हैं। न बहुत ज़्यादा पैसे को महत्व दिया जा रहा है, न बहुत कम पैसे को। इतना ज़रूरी है कि हर एक Family में इतना तो हो जितने से कि वो अपने बच्चों का पालन पोषण कर सकें और अच्छे से जी सकें। तो हर एक Family अपने बच्चों को आर्थिक कार्य करने के लिए अप, आ, मजबूत भी करती है और एजुकेट भी करती है। और पहले के टाइम में तो अगर देखा जाए तो आ, हर एक Family की लगभग जो जातियाँ बनी हुई थी या उपजातियाँ थीं वो व्यवसाय से ही संबंधित थी। तो उनके अपनी एक प्रोफेशनलिज्म था, उनका अपना एक प्रोफेशन था, उनकी अपनी एक वृत्ति हुआ करती थी। जैसे कि बार्बर थे, ब्लैक स्मिथ, कारपेंटर, मिल्कमैन या ऑयल मेकर्स थे, पॉटर्स थे, वॉशरमैन थे, रिकॉर्ड कीपर्स थे, प्रीस्ट थे, रूरल क्लास था। ये सब क्लास एक तरीके से Family के थ्रू ही डेवलप होता था और ये Family बिजनेस की तरह देखा जाता था, Family प्रोफेशन की तरह या ऑक्यूपेशन की तरह देखा जाता था, जहाँ पे कि बच्चे अपने ही Family में रह के वो सारी चीज़ें सीख जाते थे। तो फिनेंशियल वर्क्स भी करते थे और एजुकेटेड भी होते थे। तो ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। और जिस संस्था का काम ही है कि बच्चों को वो शिक्षा दे, पढ़ाए लिखाए, अगर वो ये काम ना करे तो उस संस्था की ज़रूरत ही क्या है। बहुत सारे लोगों का कहना है कि आजकल Family धीरे धीरे ये सारे काम छोड़ती जा रही हैं। फिनेंशियल वर्क कहीं और हो रहा है, एजुकेशन कहीं और हो रहा है, मैरिज अपने आप बच्चे कर रहे हैं और बहुत सारी Family प्रोक्रिएशन करना नहीं चाहती, चाइल्ड रियरिंग करना नहीं चाहती और कंजुगल लाइफ आजकल अच्छा नहीं है या साथ नहीं रहते Family में, शादी करके भी पति पत्नी दूर रहते हैं। तो ये एक तरीके से कुछ लोगों का ये कहना है कि इन सारे ही पॉइंट्स पर आजकल की फैमिलीज़ फेल होती जा रही हैं और ऐसा लग रहा है कि परिवार ख़त्म हो रहा है या परिवार का विनाश हो रहा है। खैर, इस पर भी अभी हम लोग बात करेंगे कि क्या परिवार ख़त्म हो रहा है, मगर उससे पहले थोड़ा सा ये देखना ज़रूरी है कि Family की क्या कुछ डीमेरिट्स भी हैं क्या, क्योंकि कहीं ना कहीं इतना आ, बात करने पे लग रहा है कि Family बहुत ही ज़रूरी है, Family बहुत इंपॉर्टेंट है, सब इसमें अच्छा अच्छा है, लेकिन क्या इसमें कुछ डीमेरिट्स भी हैं? तो इस पर भी बहुत सारे लोगों ने बात की है। और डीमेरिट्स ऑफ Family की बात की जाए तो ऐसा मानते हैं कि Family की वजह से कॉन्फ्लिक्ट होता है परिवार और इंडस्ट्री के बीच में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपको पता है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन जब बढ़ा तो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ लगी। अब बड़ी इंडस्ट्री लगी है तो उसमें लोगों को काम करना है, काम करना है तो लोग अपना परिवार छोड़ के इंडस्ट्री में जाएंगे, यानी शहर में जाएंगे, और इस तरीके से परिवार के सदस्य परिवारों से दूर होते चले गए। और यदि आप परिवार को बहुत महत्व देंगे तो आप दूर इंडस्ट्रीज़ में काम करने नहीं जाएंगे। तो आप ऐसे ही कह सकते हैं कि या तो इंडस्ट्रियलाइजेशन सफल होगा, परिवार असफल होगा, या फिर परिवार बचेगा और इंडस्ट्रीज़ ख़त्म होगी। तो इनमें एक कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। दूसरी चीज़ है, इसी तरीके के कॉन्फ्लिक्ट Family और स्टेट में देखने को मिलता है। ये ऐसा है जैसे कुछ लोग कहते हैं कि यदि आप Family को बहुत ज़्यादा महत्व देने लगते हैं तो आप अपने स्टेट के साथ, अपने राष्ट्र के साथ, राज्य के साथ गद्दारी कर सकते हैं। और ऐसे ही लोग अपने परिवार के लिए चोरी, डकैती, राष्ट्रद्रोह सब करते हैं। अपने परिवार के लिए लोग अपने देश के खिलाफ दूसरी जगह जाके गद्दारी करते हैं या दुश्मनों से मिल जाते हैं और उनका ये कहना है कि मैंने तो ये अपने परिवार के लिए किया। तो परिवार का अतिरिक्त जो मोह है वो राज्य के लिए घातक हो सकता है। और यदि आप राज्य से अतिरिक्त मोह करते हो तो कई बार आप परिवार को निगलेक्ट नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो इनके बीच में एक क्लैश देखने को मिलता है और इस तरीके का क्लैश बेसिकली प्लेटो और रूसो के बीच में देखने को मिलेगा, क्योंकि प्लेटो ने कहा था कि जो राज्य है उसका भार केवल ऐसे लोगों पर होना चाहिए जिनका परिवार नहीं होता है, यानी कि जो जो शासक वर्ग के लोग हैं, जो सत्ता जिनके हाथ में है, उनको अपना परिवार नहीं रखना चाहिए। यदि उनका परिवार होगा तो वो अच्छे शासक नहीं होंगे। लेकिन रूसो इसके विपरीत बात करते हैं। उन्होंने कहा कि परिवार का त्याग कर देंगे तो मनुष्य की जो जो स्वाभाविक भावनाएँ होती हैं उनकी तृप्ति नहीं होगी, और यदि मनुष्य अपनी भावनाओं को अतृप्त रखे, डिससेटिस्फाइड रखे, तो उसके जो व्यक्तित्व हैं उनमें बहुत सारी कमियां आएंगी, उसकी पर्सनालिटी डिफेक्टेड हो जाएगी और वो कभी भी एक इमोशनल या एक सच्चा आदमी नहीं बन सकता। इस पर आए आए दिन डिबेट होता रहता है और कुछ लोग कहते हैं कि जिनका परिवार नहीं है वो अच्छे सत्ताधारी होते हैं, कुछ कहते हैं कि जिनका परिवार नहीं है वो अच्छे सत्ताधारी हो ही नहीं सकते, क्योंकि उनको दूसरों के पेन से, दूसरों के परिवारों में क्या दुख चल रहा है, क्या तकलीफें चल रही हैं, उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि वो खुद इसको झेलते नहीं हैं। तो इन दोनों पर ही डिबेट है, प्लेटो सही है या रूसो सही है, इन दोनों के अपने तर्क हैं, अपने प्रबल तर्क हैं, और आपको इसमें जो सही लगता है आप उसका लॉजिकली साइड ले सकते हैं और अपना विचार भी यहाँ पे दे सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ये ठीक लगता है रूसो का कहना कि हमारी इमोशनल जो सेटिस्फैक्शन है वो बहुत ज़रूरी है, और भावनाओं की जो तृप्ति होती है, इमोशंस का सैशिएट होना, वो Family में ही होता है, और इसीलिए Family एक बहुत ही सुप्रीम मॉरल इंस्टीट्यूशन है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिलती है। और हम ऐसा कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं तय कर सकते कि कौन अच्छा राजा बन सकता है या अच्छा शासक बन सकता है और कौन नहीं बन सकता है। ये तो देखना पड़ेगा कि व्यक्ति कैसा है। खैर, इसी तरीके का कॉन्फ्लिक्ट Family और फ्रेंड्स में देखने को मिलता है। जैसे कि आज आजकल आप जानते होंगे कि लोग कहते हैं कि जो लोग बहुत ज़्यादा दोस्तों के साथ बाहर रहते हैं, दोस्तों के साथ पार्टी करते हैं, घूमते हैं, उनका परिवार बिखर जाता है। और जो लोग अपने परिवार को बहुत टाइम देने लगते हैं, अक्सर वो शादी विवाह के बाद, अपना परिवार होने के बाद दोस्तों से बहुत कट जाते हैं, क्योंकि वो अपनी Family में बिज़ी हो जाते हैं। तो ऐसा देखा जाता है कि यदि आप Family को बहुत महत्व देते हैं तो आपकी फ्रेंडशिप पीछे छूट जाती है, यदि आप फ्रेंड्स को बहुत महत्व देने लगे तो आपकी Family पीछे छूट जाती है। तो इन दोनों के बीच में तालमेल बनाना मनुष्यों के लिए थोड़ा मुश्किल होता है, और इसलिए लोग कहते हैं कि परिवार जो है वो फ्रेंडशिप के आड़े आती है, और जो लोग भी मैत्री को बहुत महत्व देते हैं, फ्रेंडशिप को महत्व देते हैं, वो परिवार के उन्मूलन की बात करते हैं।
इसी तरीके का एक कॉन्फ्लिक्ट Family और कल्चर में भी देखने को मिलता है। ऐसा कल्चर से मतलब यहाँ पे किसी भी शास्त्र, कला या धर्म के उत्थान से है। जैसे कि कोई व्यक्ति बहुत कलाकार हो, कोई विद्वान हो, धार्मिक व्यक्ति हो, तो अक्सर आप देखेंगे कि परिवार उसके लिए बाधा बन जाती है। और यही वजह रही है कि जो महान विचारक हुए हैं, दार्शनिक हुए हैं या आर्टिस्ट हुए हैं, वो अक्सर, या ज्ञानी लोग, वो अक्सर अविवाहित रहे हैं, उन्होंने अपना परिवार नहीं बनाया। क्योंकि यदि वो अपना परिवार बनाते हैं तो वो अक्सर अपने परिवार को एक बाधा की तरह पाते हैं अपने उस मिशन में। ऐसा कबीर ने भी पाया, ऐसा गांधी ने भी पाया, और ऐसे लोगों को लोगों ने कहा कि वो अपने वंश के नाशक होते हैं, क्योंकि कबीर का परिवार नष्ट हो गया। कबीर को कहा जाता है कि डूबा वंश कबीर का उपजा पूत कमाल, यानी कि कबीर का तो जो बच्चा था वो उनसे भी बड़ा, कमाल उनसे भी बड़ा विरक्त था। इसी तरह महात्मा गांधी के बच्चों को लोग कहते हैं कि उनके बच्चे कुछ बहुत बड़ा नहीं कर पाए, क्योंकि महात्मा गांधी मॉडर्नाइजेशन के खिलाफ थे, तो उन्होंने अपने बच्चों को स्कूली शिक्षा उस तरीके से नहीं दी जिस तरीके से बहुत ज़रूरी थी। खैर, इस पर बहुत सारी बातें हैं, वो महात्मा गांधी को डिस्कस करते समय हम लोग में भी करेंगे। तो ऐसा कहा जाता है कि परिवार जो है वो संस्कृति के साथ थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करता है, और लेकिन ये ज़रूरी नहीं है हमेशा, क्योंकि आप जानते हैं व्यास का परिवार तो नष्ट हुआ क्योंकि व्यास जी के जो पुत्र थे शुकदेव, वो आजन्म ब्रह्मचारी थे, लेकिन शुकदेव ने ही श्रीमद् भागवत पुराण के ज्ञान को प्रचलित किया। वो नहीं होते तो आज आ, हमें श्रीमद् भागवत का ज्ञान नहीं होता। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो परिवार से विमुख तो हुए, लेकिन उन्होंने साहित्य के लिए, कला के लिए, विज्ञान के लिए या धर्म के लिए ऐसा कंट्रीब्यूशन दिया है जो कि मानवता के लिए बहुत ज़रूरी है। और इसीलिए मे बी कुछ लोगों का ऐसा करना इस जीवन के लिए, इस जगत के लिए ज़रूरी भी था। तो परिवार जो है वो बहुत संकीर्ण संस्था है और इसमें कोई श्रेष्ठ मानव यदि बंधना चाहे तो बड़ी मुश्किल होती है कि वो बंधे। और ऐसा कहा भी जाता है कि उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम, जो उदार चरित्र वाले लोग हैं उनके लिए तो सारा विश्व ही उनका परिवार है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि संतानोत्पत्ति निष्प्रयोजन है, निरर्थक है, क्योंकि वेस्ट में आज आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से ज़्यादा बच्चा पैदा करने को महत्व दिया जा रहा है। लोग जिनके बच्चे नहीं हो रहे हैं, जिनकी फैमिलीज़ नहीं हो रही है, उनको लेके सरकार कितना कंसर्न होती जा रही है। और जहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं जैसे चाइना और इंडिया या जो एशियन कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे किस तरीके का एंटी चाइल्ड जो नॉर्म्स हैं वो पास किए जा रहे हैं, लॉज पास किए जा रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर हमें देखने, सोचने, समझने की ज़रूरत है। और हम लोग इतना बात यहाँ पर कर रहे हैं क्योंकि Family को समझेंगे, इस पर जो समाज की जो प्राथमिक इकाई है उसको समझेंगे, तो बाकी के Institutions का जो नेचर है वो अपने आप समझ में आ जाएगा। अब कुछ एक दो बातें बहुत ज़रूरी हैं, बहुत ही डिटेल में तो नहीं करेंगे, बहुत छोटे-छोटे तरीके से इसको करेंगे कि क्या इन फ्लॉज को कम किया जा सकता है। तो कुछ लोगों का कहना है हाँ बिल्कुल कम किया जा सकता है, हम हार्मनी मेंटेन कर सकते हैं Family और अदर जो अदर Social institutions हैं उनके बीच में। तो चाणक्य ने भी कहा था कि त्यजेदेकम कुलस्यार्थे ग्रामस्यार्थे कुलम त्यजेत ग्रामम जनपदस्यार्थे ह्यामात, ह्यामात, क्या था वो मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, शायद ह्यात्मार्थे पृथ्वीं त्यजेत, ऐसे कुछ था, हाँ यही था कि ह्यात्मार्थे पृथ्वीं त्यजेत, तो आत्मा के लिए पृथ्वी का त्याग कर देना चाहिए। तो परिवार, ऐसे आप देखेंगे कि Family है, फिर society है, फिर स्टेट है, फिर आपका नेशन है, और अंत में क्या है, पूरा वर्ल्ड है, ठीक है, और इसके भी ऊपर सोल है, आत्मा है। तो धीरे धीरे ये देखिए जैसे कोशों की बात थी वैसा ही कुछ है। और जितने आदर्शवादी विचारक हैं वो कहते भी हैं कि कम के लिए अधिक का त्याग करना उचित नहीं है, अधिक के लिए कम का त्याग करना उचित है। इसीलिए society के लिए Family का, स्टेट के लिए society का, नेशन के लिए आ, या जिसको हम society यहाँ पे कह रहे हैं, समाज कह रहे हैं, ये समाज एज सच मत लीजिएगा इसको, आप जैसे Family, आप समाज को विलेज की तरफ है जिसको आप कहते हैं आपका जो ग्राम समाज है उसको ले लीजिए, या स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, तो बड़े के लिए छोटे का त्याग किया जा सकता है, ऐसा चाणक्य का कहना था। दूसरी बात ये कहते हैं आश्रम व्यवस्था जो बनाई गई थी, ब्रैडले भी इसके समर्थक हैं काफ़ी हद तक, जब वो माई स्टेशन माई ड्यूटी की बात करते हैं तो यहाँ पे कहा गया कि आश्रम व्यवस्था का यदि पालन किया जाए तो परिवार के जो दोष हैं उन्हें दूर किया जा सकता है, क्योंकि आश्रम व्यवस्था कहती ही है कि कुछ समय तक के लिए हर एक व्यक्ति को परिवार को महत्व देना ही है। तो अपने जीवन का जो एक चौथाई भाग है वो हमें अपनी Family को देना है, बाकी इसी तरीके से वन चौथाई अपने एजुकेशन को, वन चौथाई जो है वो रिनंसिएशन को, और वन चौथाई जो है वो डिटैचमेंट को, ऐसे देते रहना है। तो जो गृहस्थ, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम है चार, उन चार आश्रमों की यहाँ पर बात की जाती है कि पहले आपको ब्रह्मचर्य में जाना है, फिर गृहस्थ में, फिर वानप्रस्थ में और संन्यास में। और ये तब माना गया था कि जैसे आपका लाइफ स्पैन अगर सौ वर्ष का है तो आपको 25-25 वर्ष के भागों में सभी आश्रमों में जीवन बिताना है। खैर इनमें इनमें थोड़ी थोड़ी कमियां हैं सब में, और हम जानते हैं कि जिस जिस समय पर, जैसे ये आपका समय शुरू होता है 25 से 50 का, ये सबसे प्रोडक्टिव समय होता है क्योंकि आप सबसे ज़्यादा समझदार होते हैं, सबसे ज़्यादा फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, और इस समय में आप जब अपने हायर आइडियल्स की प्राप्ति कर सकते थे और उसी टाइम आपने उस टाइम को कहाँ दे दिया, Family में दे दिया। तो दोनों चीज़ें एक ही साथ हो रही हैं एक ही टाइम पे।
इसी टाइम पे ज़्यादातर लोग जो है वो रिनाउंस्ड हुए हैं, महावीर स्वामी रहे हों या महात्मा बुद्ध रहे हों या विवेकानंद रहे हों या श्री अरबिंदो रहे हों, महात्मा गांधी रहे हों, लगभग जितने महान विचारकों को आप देखेंगे इसी टाइम फ्रेम में वो अपने जीवन के सबसे बड़े काम करते हैं। और इसी टाइम पे यदि आपको Family लाइफ में बांध दिया जाए तो दोनों बातें एक साथ सटीक नहीं बैठती हैं। खैर, इस पर बात किया जा सकता है कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, पर परिवार का पूरी तरीके से त्याग मनुष्य और समाज दोनों के लिए हानिकारक है, इतनी बात तो हम समझ गए हैं। और इसीलिए अंत में एक प्रश्न उठता है कि क्या Family को पूरी तरीके से इरेडिकेट किया जा सकता है? और इसके लिए तीन सिद्धांत मिलते हैं, मोक्षवाद, कल्पनावाद और साम्यवाद यानी कम्युनिज्म। इन तीनों ने ही Family को इरेडिकेट करने की बात की है। ऑल the मोक्ष ने, मोक्षवादी जो थे उन्होंने कहा कि परिवार मोक्ष प्राप्ति में बाधक है, इसलिए यदि आपको मोक्ष चाहिए तो आपको परिवार को छोड़ना पड़ेगा। इसे हम लिबरेशनिज्म कह रहे हैं। कल्पनावाद में बात की जाए तो इटली के एक पादरी थे जिनका नाम था कैम्पनेला। कैम्पनेला ने अपनी पुस्तक सिटी ऑफ सन में लिखा कि जो शासक होते हैं या जो लोग होते हैं जो शासन करते हैं वो बेसिकली क्या करते हैं कि परिग्रह पर अपना सारा जीवन आधारित करते हैं, और जिनकी Family होती है वो अकुमुलेशन करते हैं, पोजीशन करते हैं, और इसी प्रवृत्ति की वजह से ये जो उत्तराधिकार का नियम है वो हमें और ज़्यादा पजेस करने को और ज़्यादा अकुमुलेट करने को प्रेरित करता है और society में बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। इसलिए यदि हमें परिग्रह का नाश करना है तो इस परिग्रह को हटाने के लिए ये कहते हैं कि हमें परिवार को हटाना पड़ेगा। जब तक परिवार रहेगा लोग अकुमुलेट करेंगे, लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुटाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उनको परिवार को देना है, ट्रांसफ़र करना है इनहेरिटेंस में। तो उन्होंने एक ऐसे आदर्श समाज की कल्पना की जहाँ पर कि उन्होंने कहा कि पिता को पता ही नहीं होना चाहिए कि मेरा पुत्र कौन है, और जहाँ पर पिता पुत्र एक दूसरे को नहीं जानेंगे वहाँ पे ऐसी society बनेगी। खैर, ऐसी society मात्र एक यूटोपिया लगती है और ये परिवार का पूरी तरीके से उन्मूलन हो जाए ऐसा संभव नहीं होता है, या परिग्रह का पूरी तरीके से उन्मूलन हो जाए ऐसा संभव नहीं होता है, क्योंकि जब तक मनुष्य रहेगा और जब तक उसका शरीर रहेगा तब तक परिग्रह तो रहेगा ही। इसलिए समाज की जो विषमता का कारण है वो परिग्रह की प्रवृत्ति ही है, ऐसा कहना कुछ ज़्यादा ठीक नहीं लगता है। हमें और भी देखनी चाहिए चीज़ें कि क्या-क्या कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से आर्थिक विषमताएं आती हैं। तो इनके जो सामाजिक कारण हैं, जो राजनीतिक कारण हैं, जो धार्मिक कारण हैं, जो अन्य प्रवृत्ति कारण हैं, उन पर भी ध्यान देना चाहिए। इसलिए हमें नहीं लगता कि आ, कोई परिवार जो है इसमें आर्थिक असमानता के लिए या विषमता के लिए दोषी होता है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी सोसाइटीज़ हैं दुनिया में, डेवलप्ड कंट्रीज़ भी हैं जहाँ पे कि आर्थिक विषमता को दूर करने के लिए अन्य कारणों की खोज की गई और उनको दूर भी किया गया, लेकिन परिवार है वहाँ पे, Family अभी भी वहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं। तो तीसरा जो एक व्यू पॉइंट मिलता है कम्युनिज्म का, कम्युनिज्म में एक एक थिंकर हुए विक्टर कैथराइन, और विक्टर कैथराइन ने अपनी पुस्तक socialism its theories basis and practical implications, मैं टाइटल लिख देती हूँ, basically basically socialism its theoretical theoretical basis and practical implication, ये बुक है। और इस बुक में उन्होंने क्या कहा कि जो मनुष्य में हम समानता की जो बात कर रहे हैं, नर नारी की समानता की जो बात की, या भौतिकवाद की बात की, या एजुकेशन का नेशनलाइजेशन करने की जो बात की, उसकी वजह से society में परिवार खत्म हो रहा है। ये साम्यवाद के विरोधी थे। हालांकि साम्यवाद क्या कहता है, कम्युनिज्म ने कभी नहीं कहा कि Family का नाश कर देना है, कम्युनिज्म अपने आप में तो नहीं कहता। लेकिन कैथराइन कहते हैं कि अगर कम्युनिज्म के सिद्धांत देखे जाएं, कम्युनिज्म के सिद्धांत क्या हैं, तो वो कहते हैं पहला तो जो इक्वालिटी की बात है कि स्त्री पुरुष दोनों समान हैं ये, और फिर दूसरे को वो कहते हैं मैटीरियलिज्म, मैटीरियलिज्म, और तीसरा वो कहते हैं कि एजुकेशन का जो नेशनलाइजेशन है। ये तीनों मिल करके Family को ख़त्म कर रहे हैं। कैसे ख़त्म कर रहे हैं? तो वो कहते हैं कि अगर नर नारी दोनों समान हो जाएंगे और आर्थिक दृष्टि से भी समान हो जाएंगे तो एक दूसरे पर कोई डिपेंड ही नहीं रहेगा। खासतौर से आप पैट्रियार्कल society में बात करें, जैसे महिलाएं पढ़ लिख गईं और नौकरी करने लगी, तो ये कहते हैं कि अब ऐसे में क्या होगा कि कानून ये मानने लगेगा कि दोनों में से कोई एक जब चाहे अपने वैवाहिक संबंध का विच्छेद कर सकता है, डिवोर्स ले सकता है। और ऐसे में Family सस्टेन कैसे करेगी, क्योंकि डिवोर्स तो तब नहीं होता है ना जब कोई एक दूसरे पर निर्भर रहता है और इसलिए वो उसको छोड़ नहीं पाता है। लेकिन यदि आपको लगे कि आप उसके बिना रह सकते हैं तो आप डिवोर्स ले लेंगे। तो कैथराइन का यही कहना है कि जो वैवाहिक संबंध विच्छेद हो रहे हैं, जो डिवोर्स हो रहे हैं, वो इसी वजह से हो रहे हैं क्योंकि स्त्री पुरुष समान है। ठीक है, आप इस पर डिबेट करिए और इस पर अपना मत दीजिए, क्रिटिसिज्म इनका करने के लिए आप स्वतंत्र हैं, लेकिन ये विक्टर कैथराइन का मानना है। फिर वो कहते हैं कि भौतिकवाद ने कह दिया कि मनुष्य जो है वो विवाह के बंधन को क्यों माने, ऐसा कौन सा डिवाइन सिस्टम है विवाह में जिसको मानना ज़रूरी है। वो कहते हैं कि फ्री सेक्स क्यों नहीं इस्टेब्लिश किया जा सकता। इसके अलावा वो कहते हैं कि Family की कोई ज़रूरत नहीं है या विवाह की कोई ज़रूरत नहीं है, और साम्यवाद के अनुसार जैसे कि बाल भवन बना दीजिए, किंडरगार्टन बना दीजिए, और नर्सरी बनाइए, अस्पताल बनाइए, स्कूल्स बनाइए, और ये सब की व्यवस्था कर दीजिए। तो ये कहते हैं ये सब कर देंगे आप तो होगा क्या? उन्होंने कहा अल्टीमेटली ये होगा कि इस एजुकेशन का असर पड़ेगा कि फैमिलीज़ नष्ट हो जाएंगी, क्योंकि सारा काम तो आपने Family का इन सारे Institutions को दे दिया, अब Family करेगी क्या? और जब सारा काम Institutions दूसरे कर रहे हैं तो फिर Family की ज़रूरत ही नहीं है, तो Family अपने आप ख़त्म हो गया। तो इस तरीके से कैथराइन ने बताया कि कैसे इरेडिकेशन ऑफ Family हो जाएगा यदि कम्युनिज्म को लागू कर दिया जाए तो। खैर, परिवार के बारे में अब अल्टीमेटली हम लोग कहें तो ये कहा जा सकता है कि परिवार एक प्राकृतिक लोक संस्था है जिसका कोई भी सब्सटीट्यूट अभी तक नहीं आया है। तो ऐसा कोई society अभी तक नहीं हमें मिला है जहाँ पर कि फ्री सेक्स के द्वारा आप किसी समाज की रचना कर रहे हों, और यदि कहीं कर भी रहे होंगे तो उसे बहुत डिग्निफाइड तरीके से देखा नहीं जाता है। समाज में आज भी लोग कहते हैं और लोग ये मानते हैं, ये समझते हैं कि यदि परिवार परिवार का अभाव यहाँ तक कि पशु पक्षी भी महसूस नहीं करते तो मनुष्य कैसे बिना परिवार के रह सकता है। बहुत सारे पशु पक्षी भी परिवार में देखे जा जाते हैं, पाए जाते हैं और ऐसा लगता है कि परिवार उनके लिए ज़रूरी चीज़ है। तो मनुष्यों के लिए इसके बिना जीना तो लगभग असंभव ही है। खैर, अब हम समझ गए हैं कि परिवार क्या है, इसके कार्य क्या हैं, इसका प्रकार क्या है, इसके फ्लॉज क्या हैं, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, सब समझ गए हैं। बस एक छोटी सी चीज़ पर हम बात करेंगे जो काफ़ी डिबेटेबल हो सकता है, लेकिन ज़रूरी है कि यदि आप एक अच्छे परिवार की बात करें, आपसे पूछा जाए as a social political thinker कि एक अच्छे परिवार के क्या लक्षण हो सकते हैं, तो आप क्या-क्या पॉइंट सोच सकते हैं। फिलहाल संगमलाल पांडे ने चार प्रकार के इन फीचर्स की बात की है जिनसे किसी Family की श्रेष्ठता को नापा जा सकता है। वो कहते हैं कि पहले तो जिस परिवार में अबंडेंस ऑफ मनी होगा, बहुत धन की अधिकता होगी, जितना अधिक धन उतना अच्छा परिवार। ये एक क्रिटिसिज्म भी इसका किया जा सकता है कि यस्यास्ति वित्तम स नरः कुलीनः, कुलीन वह है जिसके पास अधिक धन है, लेकिन साम्यवाद क्या कहेगा, जिसके पास जितना धन है वो उतना बड़ा शोषक है। तो आज के समय में जिसके पास जितना अधिक धन है, या पूंजीपति जिसको आज आज गाली की तरह देखा जाता है कि पूंजीपति पूंजीपति, तो पूंजीपति एक शोषक की तरह देखा जाता है, एक गाली की तरह देखा जाता है। तो बहुत अधिक धन किसी परिवार के या अच्छे परिवार की निशानी होंगे, फीचर होंगे, ऐसा कहा नहीं जा सकता। Morality is definitely a sign for a good family. Good family के लिए मोरालिटी सबसे अधिक ज़रूरी है, जिसे आप सदाचार कह सकते हैं। जिस Family के सभी सदस्य सदाचारी हों, मॉरल हों, जहाँ पे चोरी डकैती नहीं होती हो, बहुत आलस न हो या एक दूसरे की निंदा न की जाती हो, जो अच्छे आचरण लोग अपनाते हों, जैसे कि तप हुआ, इंद्रिय संयम हुआ, ब्रह्मचर्य हुआ, पवित्रता हुई, अन्नदान कर रहे हैं, ये सभी गुण जहाँ पर हैं वो एक अच्छी Family है, आदर्श Family है, ऐसा भारतीय दर्शन में माना गया है। और वेस्ट में भी मॉरल Family को ही एक अच्छी Family का साइन माना जाता है। It doesn't matter whether you have like abundance of money or not, whether you are popular or not, whether you have lots of children and inheritance or not, but if you are moral, your family is moral, then definitely it's a sign of a good family, ऐसा कहा जाता है। कुछ लोगों ने कहा कि पॉपुलैरिटी, कीर्ति यानी यश, यश जो है वो अच्छे परिवार का लक्षण होता है। यश तो बहुत सारी चीज़ों से प्राप्त कर सकते हैं आप। कुछ लोग अपनी विद्वता से प्राप्त करते हैं, कुछ लोग वीरता से, कुछ लोग परोपकार करके, कुछ लोग शासन करके या बड़े सीट पर, गद्दी पर बैठ करके, कुछ लोग कला और विज्ञान की उन्नति करके भी कीर्ति प्राप्त करते हैं। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत प्रतिभाशाली होते हैं, बड़े परिश्रमी होते हैं और कुछ लोग का कहना है कि जिस परिवार के बच्चे ऐसे प्रतिभाशाली और परिश्रमी होते हैं वह परिवार कीर्ति लाभ करता है, यानी पॉपुलर होता है। तो जो परिवार जितना ही यश कमाता है वो उतना ही अच्छा परिवार है। लेकिन इसे भी क्रिटिसाइज़ किया जा सकता है क्योंकि कुछ लोगों का कहना है कि कीर्ति की जो आकांक्षा होती है, पॉपुलैरिटी की जो चाहत होती है, वो मनुष्य को कई बार करप्ट बनाती है। It's a weakness not a strength और इसीलिए कीर्ति को श्रेष्ठ परिवार का लक्षण कंसीडर किया जाना बहुत सही नहीं लगता है। फिर हेरिटेंस की और चिल्ड्रन की बात कर ली जाए तो कुछ लोग का कहना है कि जिनकी वंश परंपरा अधिक समय तक चलती है वह श्रेष्ठ परिवार है और जिस परिवार में अधिक पुत्र होते हैं वह भी श्रेष्ठ परिवार है। लेकिन ऐसा नहीं है, आज के समय में समय बदल चुका है। जिस परिवार में बहुत बच्चे होते हैं उस परिवार को बहुत श्रेष्ठ परिवार नहीं माना जाता है। हाँ, हेरिटेंस की बात कर सकते हैं, वंश परंपरा की, लेकिन फिर भी ज़रूरी ये है कि आपकी वंश परंपरा जो चल रही है या आपके जो बहुत सारे बच्चे हैं वो गुणी हैं कि नहीं, क्योंकि एक गुणी बच्चा, एक अच्छा बच्चा बहुत सारे मूर्ख और साधारण एवरेज संतानों से बेहतर होता है। तो एक प्रतिभाशाली, एक सदाचारी बच्चा घर में हो, आपकी Family में हो, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन सभी फीचर्स पर बात किया जा सकता है। और इस तरीके से जो एक सबसे महत्वपूर्ण Samajik sanstha, प्राकृतिक संस्था है जिसे हम परिवार कह रहे थे, वो परिवार के बारे में हमने काफ़ी डिटेल्ड में देखा, समझा, जाना। और as a social political students, now it's your responsibility to evaluate all the view points and give your own opinion. आप फ्री हैं, आपको जो लगता है सही, जैसे लगता है अपना तर्क दीजिए, अपने पॉइंट्स दीजिए और बताइए कि आपको इनमें से क्या सही लगा, क्या गलत लगा, आप क्या ऐड करना चाहते हैं, क्या घटाना चाहते हैं और इसे किस तरीके से इवैल्यूएट एनालाइज करते हैं। That's up to you. So I hope कि ये क्लास काफ़ी लंबी हो गई, लेकिन आपको ये कंटेंट कंटेंट पसंद आया होगा और आप इस पर अपना मत ज़रूर देंगे। Thank you so much.